स्वागत है wifistudy Studios पे, which is a part of Unacademy. तो very good morning to all of you. Good morning Ganesh, Deepti, Avinash, Anshika, good morning to all. Good morning to all. अच्छा, पहले सेशन को शुरू करने से पहले यहाँ पे जो अभी एक कमेंट पूछा है आरव ने, उसका पहले मैं आंसर करना चाहूँगी। आरव का यहाँ पे कंसर्न ये है कि मैम जब आप पढ़ाओगे तो उसमें क्या आप पीडीएफ पे सारी चीज़ें लिखोगे या फिर आप उसको लिख लिख के भी समझाओगे। तो देखो एक चीज़ बता दें, जितने भी की पॉइंट्स होते हैं वो सारे आपको पीडीएफ में लिखे हुए मिलते हैं, लेकिन जब समझाने का केस आएगा तो ऑब्वियस सी बात है मुझे एक नया पेज लेके पूरी चीज़ें आपको सिस्टमैटिक समझानी पड़ेंगी। और जब भी कोई पॉइंट समझाएंगे तो वो उसी पीडीएफ पे रहता है, वो कहीं जाता नहीं है, तो आप वहाँ पे उसको भी देख सकते हो। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि सारी चीज़ें वहाँ पे हम आपको सिर्फ ऐसे बोल बोल के समझाने वाले, नो, पीडीएफ में आपको सारे की पॉइंट्स मिलेंगे। एंड जब स्टार्टिंग ज्योग्राफी से हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसमें हम लोग मैप का यूज़ ज़्यादा करने वाले हैं, क्योंकि जब तक मैपिंग नहीं होगी तब तक आपके जो पॉइंट्स हैं वो क्लियर नहीं होंगे। ठीक, और बताओ और क्या प्रॉब्लम थी यहाँ पे? Good morning, good morning Aarav, I hope कि आपको समझ में आ गया होगा, आपका जो सवाल था उसका मैंने आंसर कर दिया है। Good morning, good morning, good morning. अच्छा, सबसे पहले लिंक को कॉपी करो और सेशन को शेयर करना शुरू कर दीजिए। जल्दी से लिंक को कॉपी करके सेशन को शेयर करो और ग्रुप पे भी, टेलीग्राम ग्रुप पे भी जाके सबको बोल दीजिए कि क्लास स्टार्ट हो चुका है। आरव, I hope कि आपकी जो क्वेरी है वो क्लियर हो गई होगी। एक चीज़ और, जो बैच है ना वो कल से स्टार्ट होने जा रहा है, तो मैं आपको आज ये चीज़ इंसिस्ट करूंगी कि आज अगर अभी तक बैच नहीं ज्वाइन किया ना तो प्लीज़ उसको ज्वाइन कर लेना। अब शुरुआत करते हैं सेशन की। यहाँ पर आ, तन्मय भी बोल रहे हैं कि पीडीएफ में सब होता है, मैंने देखा भी है। एग्जैक्टली तन्मय, पीडीएफ में सारी चीज़ें लिखी होती हैं, तो परेशान मत हुआ करो। एवरीथिंग is mention, एक एक पॉइंट उसके ऊपर लिखा होता है, जाता कुछ भी नहीं है वहां से। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे कुछ आपको टाइम स्लॉट एक बार से रिमाइंड करा दें। साढ़े पाँच बजे जो है ये आपका मैपिंग का सेक्शन चल रहा है, तो मैप को देखना मत भूला करो, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और सात बजे आपका रहता है मेन करंट अफेयर का क्लास, जिसमें पूरे एक घंटे जितने भी करंट की न्यूज़ होती है सारी हम लोग डिस्कस करते हैं। ओके, अवार्ड की लिस्ट, ओके, और बताओ। निशु, मैपिंग अच्छी लग रही है, चलिए बात अच्छी बात है, चला जाए, बात करी जाए यहाँ पे। हाँ बिल्कुल सही कह रहे हो, बिल्कुल सही कह रहे हो तुम लोग। भूपेन हजारिका, अंशिका, भूपेन हजारिका जो है वो आपका अरुणाचल प्रदेश और आसाम के बीच में लोकेटेड है, लोहित रिवर के ऊपर है, which is a tributary of Brahmaputra. Brahmaputra की वो सहायक नदी है। आज सुबह ही मैंने वो पढ़ाया भी होगा, I think आज ब्रह्मपुत्र वाला ही था ना, तो ब्रह्मपुत्र वाले में मैंने ये चीज पढ़ाई है, एक बार से आप उसे चेक करिएगा। तनु, जो सात बजे की सॉरी जो पांच बजे की क्लास होती है ना वो स्टैटिक क्विज होता है, जैसे सिंपली होता है ना, स्टैटिक क्विज पूछे जाते हैं, लाइक कौन सा एयरपोर्ट कहाँ पे है, कौन सी जगह कहाँ पर है, कौन सी सिटी कौन से रिवर के किनारे, ये सब चीज़ें होती हैं। तो वो हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। ये ऐसा वाला नहीं है कि एक एग्जाम या दो एग्जाम में ही कवर होगा, वो सारे एग्जाम में कवर होता है। मैपिंग के नोट्स कैसे बनाने हैं, हम सोच रहे हैं कि आज एक क्लास ले ही लेते हैं तुम लोग के डिस्कशन के ऊपर, क्या कहते हो बताओ, क्लास लेने की जरूरत है क्या? <clears throat> चलिए अच्छा, तो अब यहाँ पे शुरुआत करते हैं सेशन की, लेकिन क्लास को स्टार्ट करने से पहले जो एनसीईआरटी के बैचेस चल रहे हैं एक बार से इसको ज़रूर देख लेना, क्योंकि हर एग्जाम के लिए जो एनसीईआरटी की बुक्स हैं ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब ये बैच जो है सीबीएसई वाला या हम कह रहे हैं एनसीईआरटी वाला, ये क्लास नाइन टू ट्वेल्थ के लिए मिलेगा। कितने का? वन मंथ का सब्सक्रिप्शन जस्ट ऑफ रुपीज़ नाइन्टी नाइन। और ये अमाउंट कब हो जाएगा? जब आप उसमें ये कोड यूज़ करोगे। कोड यूज़ करके इसे अप्लाई करना मत भूला करो, वरना ये अमाउंट आपको टू थाउजेंड के अप्रॉक्स देखने को मिलेगा। ट्वेंटी लाख करोड़ के बारे में इन्वेस्टमेंट, बिल्कुल भाई बिल्कुल इन्वेस्टमेंट के बारे में बात कर रहे हैं। और इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि संडे को शाम को सात बजे यहाँ पे मुलाकात होती है। चला जाए आगे। स्पेशल क्लास के बारे में बिल्कुल आखिरी में पूरा शेड्यूल है, पूरे शेड्यूल को आप एक बार से देख सकते हो। अब देखो यहाँ पे शुरुआत करते हैं इससे कि क्लास में क्या क्या हम लोग पढ़ने वाले हैं। अंशिका बेटा मैंने आंसर कर दिया आपके क्वेश्चन का। अब देखिए आज के सेशन में क्या होगा, सबसे पहले तो न्यूज़ का पार्ट होगा, यानी कि न्यूज़पेपर एनालिसिस हम लोग करेंगे। फिर होंगे कुछ पुराने एमसीक्यू जिसको हम लोग यहाँ पे पुरानी वाली न्यूज़ के साथ ऐड करते हुए रिविजन करेंगे। देन वन लाइनर के फॉर्म में भी काफ़ी सारी चीज़ें होंगी और लास्ट में चल के हम लोग देखेंगे स्टेट, लेकिन कंट्री के पार्ट पे आज हम लोग श्रीलंका डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि श्रीलंका से एक न्यूज़ है तो हम लोग वहीं पर इस कंट्री को भी डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, चलिए तो शुरुआत करी जाए ना सेशन की। किसान के लिए क्या होगा भाई, यही तो बात है, अभी इसके बारे में बात करेंगे और अगर जैसे हम बात करना शुरू करेंगे फिर तुम लोग बोलोगे मैम आप तो बायस्ड हो। चलो अच्छा, फिलहाल दिन की शुरुआत एक थॉट के साथ जैसे हमेशा करी जाती है। Every day is a new opportunity to begin again. अब देखो सिंपल सी बात यहाँ पे बोली जा रही है कि हर दिन जो होता है वो आपके लिए एक नई शुरुआत लेके आता है। अब आप लोग, आप में से आधे ऐसे होंगे कि कल हो सकता है किसी को फीवर हो, कल हो सकता है किसी का पढ़ने का मन ना हो, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर आपका एक नया दिन आता है, एक नई एनर्जी के साथ आप एक नए तरीके से, नए पॉजिटिविटी के साथ आप चीज़ों को शुरू कर सकते हो। अब ये चीज़ आपको भी पता है कि एटीन्थ ऑफ मई को जो अनाउंसमेंट होंगे, है ना, इन अनाउंसमेंट में हो सकता है एसएससी के जितने एग्जाम पेंडिंग पड़े हुए थे बोल दिया जाए कि ये एग्जाम जुलाई में होंगे, फिर आप जल्दी जल्दी भागना शुरू करोगे। लेकिन आपको इतनी बार बोला हुआ था मैंने कि ये जो टाइम मिल रहा है यूज दिस टाइम, तो वही चीज़ यहाँ पे बोली जा रही है कि हर एक दिन एक नई अपॉर्चुनिटी तो लेके आता है, लेकिन वो अपॉर्चुनिटी हम लोग ग्रास्प कैसे करेंगे, वो हमें मिलेगी कैसे, जब हम कंटिन्यूसली उसके लिए काम करते रहेंगे। ठीक है, चलो। नो क्रेडिट कार्ड से है बेटा, क्रेडिट कार्ड से उसके बारे में बताया तो था। देखो जितने लोगों को प्रॉब्लम हो रही है फाउंडेशन बैच के बारे में, तो मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि कल पौने एक बजे मैंने एक छोटा सा सेशन लिया था, एक बार उस क्लास को देख लो, कहाँ पे मिलेगा आपको, यही wifistudy Studios पे वीडियोस के ऑप्शन पे जाइएगा, उसमें पौने एक बजे का वीडियो है, उसको एक बार देख लेना, उसमें पूरा प्रोसेस मैंने बताया हुआ है। ठीक है, ये बैच कब से शुरू होगा, पंद्रह तारीख से, और बैच का नाम क्या है यहाँ पे, क्योंकि शुरुआत हम करेंगे कौन से सब्जेक्ट से, ज्योग्राफी से स्टार्ट होने जा रहा है। ठीक है, तो बाकी बातें इसके बारे में बिल्कुल सेशन के लास्ट में करेंगे बेटा, इसमें इकोनॉमिक्स भी पढ़ाएंगे।
अच्छा, तन्मय ने बोला मैं क्लास करता हूँ चाहे जो भी क्यों ना हो जाए। सही बात है, क्लास करनी भी चाहिए। अब सेशन को शेयर करना शुरू करो। यहाँ पे शुरुआत करते हैं हम लोग सबसे पहली जो न्यूज़ है एमएसएमई सेक्टर से, या फिर हम लोग यहाँ पे बोल देते हैं आत्मनिर्भर भारत के बारे में। संडे को मैपिंग टेस्ट कराया जाए। अच्छा, अब की बार चीन पे वार, कहाँ से तुम लोग लाते हो सारे टैगलाइंस। ओके, चलिए यहाँ पे ज़रा बात करी जाती है इस स्कीम के बारे में। एक्चुअली ये स्कीम नहीं है, ये एक तरीके का इन्वेस्टमेंट है। तो देखो यहाँ पे अभी क्या हुआ था, परसों जब मोदी जी आए थे तो उन्होंने रात में आठ बजे जो संबोधन किया था उसमें बोला था कि हम लोग काफ़ी ज़्यादा जो अमाउंट है वो इन्फ्यूज़ करने वाले हैं, वो इन्वेस्ट करने वाले हैं ताकि हमारी जो इकोनॉमी है वो बेहतर हो सके। ये बात उन्होंने बोली थी। लेकिन अगर आपको ध्यान हो तो परसों रात में आठ बजे जब इन्होंने ये बात बोली थी तो वहाँ पे कुछ उन्होंने एक्सप्लेनेशन नहीं दिया था, मतलब उन्होंने कुछ ऐसा बताया नहीं था कि इसमें क्या क्या इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, कैसे काम होगा, ऐसा कुछ भी नहीं बताया था। ये सारी बातें बताने के लिए कल निर्मला सीतारमन जी ने करी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस। अब ये कौन है? ये है इंडिया की फाइनेंस मिनिस्टर। अब ऑब्वियस सी बात है कि जब फाइनेंस मिनिस्टर है, मैपिंग की प्लेलिस्ट आपको आज से मिल जाएगी, परेशान ना हो, मैपिंग की प्लेलिस्ट आपको आज से मिलना शुरू हो जाएंगी। आपको करना क्या होगा वो हम आपको बता देंगे। अब जरा इस न्यूज़ को सुन लो, न्यूज़ इंपॉर्टेंट है, फिगर्स इसमें इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ न्यूज़ के पार्ट से नॉलेज के पार्ट पे इंपॉर्टेंट है। अब देखो यहाँ पे हुआ क्या, निर्मला सीतारमन जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करी और उसमें बताया कि कितना अमाउंट यहाँ पे इन्फ्यूज किया जा रहा है हमारी इकोनॉमी को ग्रो करने के लिए। तो 20 लाख करोड़ अमाउंट जो है, ये अमाउंट सोचा गया है कि ये इन्वेस्ट किया जाएगा। अब ये किसके लिए इन्वेस्ट किया जाएगा, तो इसमें बोला गया कि एमएसएमई सेक्टर में हम इन्वेस्ट करेंगे, लैंड के सेक्टर में हम इन्वेस्ट करेंगे, लेबर के सेक्टर में इन्वेस्ट करेंगे और लॉ के सेक्टर में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा। यानी कि टोटल ये चार ऐसी जगह हैं जहां पर पैसा लगाया जाएगा। अब आप सोचेंगे कि भैया पैसा क्यों लगाया जा रहा है, है ना, यही तो दिमाग में आएगा। <coughs> तो पैसा लगाने का एक रीजन है। पैसा लगाने का रीजन ये है कि मार्केट के अंदर जो लिक्विडिटी बनी होनी चाहिए थी, यानी कि अमाउंट जो बना होना चाहिए था, जो पैसे का फ्लो होना चाहिए था, जो मनी का फ्लो होना चाहिए था, उसे मेंटेन करने के लिए यहाँ पर ये सारे स्टेप्स लिए जा रहे हैं। और इसी के ऊपर आज आपको आठ बजे, सुबह आठ बजे एक अलग से सेशन भी मिलेगा, आप वो भी देख सकते हो, ठीक है। अब देखो पॉइंट यहाँ पे आया, इससे प्रॉफिट क्या होगा या इससे लॉस क्या होगा, देखो समझना है इस चीज को। एमएसएमई इसका मतलब क्या होता है, जो मीडियम या फिर स्मॉल बिजनेसमैन होते हैं, जो एंटरप्रेन्योरशिप होते हैं, उन्हीं को तो हम एमएसएमई बोलते हैं। अब इसमें हुआ क्या है, अभी चल रहा था लॉकडाउन, लॉकडाउन के टाइम पे आपको मालूम है कि किसी का जो बिजनेस है वो तो काम कर नहीं रहा था, सब लोग अपने घरों के अंदर बैठे हुए थे। अब जब बिजनेस चलेगा ही नहीं तो इनके पास पैसा कहाँ से आएगा, पैसा तो होगा नहीं। तो गवर्नमेंट ने क्या सोचा है कि इनको हम सहायता देने की जगह पे, मतलब इनको हम क्या करेंगे, हम फ्री में कोई काम नहीं देंगे, इनको हम फंडिंग करेंगे और फंडिंग करने के बाद जब ये अपना काम करना शुरू कर देंगे तो उससे अपने आप जो हमारी इकोनॉमी है वो ग्रो करना शुरू कर देगी। इकोनॉमी जब ग्रो करना शुरू करेगी तो मार्केट के अंदर डिमांड क्रिएट होगी और अगर डिमांड क्रिएट होगी तो ऑब्वियस सी बात है कि जो लिक्विडिटी है वो मेंटेन होना शुरू हो जाएगी। तो हम ये कह सकते हैं कि ये जो यहाँ पे पैकेज देने की बात बोली गई है, इसमें लिक्विडिटी को फोकस किया गया है, डिमांड क्रिएट होगी कि नहीं होगी ये एक दूसरा कॉन्सेप्ट हो जाएगा, उसके बारे में भी आप नहीं कह सकते हो। बट हाँ, इंटरलिंक करके हम ये कह सकते हैं कि हाँ डिमांड क्रिएट हो सकती है, बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी ऐसा नहीं है कि हाँ भैया डिमांड क्रिएट होगी होगी। इसके बाद देखो यहाँ पे दूसरी चीज बोली गई, अच्छा ठीक है, हाँ लोन, लोन देंगे, लोन बिल्कुल लोन आपको मिलेगा। इसमें एक चीज़ और बोली गई है, इसमें कहा गया है कि जो ग्लोबल टेंडर होते हैं इनको पूरी तरीके से मना कर दिया गया है। मैंने आपको एक वर्ड बताया था local for, sorry vocal for local, कुछ याद आया? वोकल फॉर लोकल का मतलब क्या था कि इंडिया के अंदर अब क्या किया जाएगा, जितनी भी चीज़ें इंडिया के अंदर बनाई जाती हैं उसी का प्रमोशन किया जाएगा, उसी को प्रमोट किया जाएगा और वो जो चीज़ें होंगी क्या किया जाएगा, ग्लोबल लेवल पे जाके उनको बेचने का काम किया जाएगा। यानी इंडिया जो है अब एक्सपोर्ट के ऊपर ज़्यादा ध्यान देगा एज कंपेयर टू इम्पोर्ट, यानी कि इंडिया क्या करेगा, एक्सपोर्ट ज़्यादा करेगा। लेकिन एक्सपोर्ट क्या करेगा, जब वो बनाएगा तभी तो वो एक्सपोर्ट करेगा ना। तो इसीलिए बोला गया है कि हमको मैन्युफैक्चरिंग के फील्ड में, इंफ्रास्ट्रक्चर के फील्ड में और एमएसएमई सेक्टर के अंदर काफ़ी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया जा रहा है ताकि यहाँ से क्या हो सके, क्या होगा, सो, सीधी सी बात है, यहाँ पे जब चीज़ें प्रोड्यूस होंगी तभी तो उनको बाहर भेजोगे, तो यहाँ पे प्रोडक्शन होगा और उसको हम ग्लोबल लेवल पर बेचेंगे। भाई ग्लोबल टेंडर बंद करने का क्या मतलब है? ग्लोबल टेंडर इसलिए बंद किया क्योंकि हमको अपनी लोकल चीज़ें प्रमोट करनी है। हम नहीं चाहते कि चाइना आए हमारे यहाँ पे आके इन्वेस्ट करे, हम नहीं चाहते कि कोई और बड़ी कंपनी लाइक यूएस आए हमारे यहाँ पे आके इन्वेस्ट करे। तो इन्होंने बोला कि पहले हम इंडिया की जितनी चीज़ें हैं उनके ऊपर फोकस करेंगे, उनको हम ग्लोबलाइज करने का काम करेंगे। तो ये जो ग्लोबलाइजेशन किया जा रहा है उसमें भी आपको ये वर्ड देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा यहाँ से कुछ नहीं है, एग्जाम के पार्ट पे आपसे अमाउंट नहीं पूछा जाएगा। एग्जाम में आपसे सिंपली हो सकता है ये पूछ लिया जाए कि एमएसएमई सेक्टर के अंदर कितना इन्वेस्टमेंट किया गया, तो ये अमाउंट आपको याद रख लेना है, ठीक है। इसके अलावा एज सच कुछ भी आपको यहाँ से याद रखने की जरूरत नहीं है, रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, ठीक है। एमएसएमई का मतलब होता है जितने भी छोटे, लाइक जिनके छोटे छोटे बिजनेस होते हैं ना, उनको बोला जाता है, वो एमएसएमई के अंदर आते हैं। जरा मुझे एमएसएमई का फुल फॉर्म बता देना कमेंट सेक्शन में क्या होगा। एमएसएमई का फुल फॉर्म बताना कमेंट सेक्शन में क्या होगा। फार्मर्स के लिए क्या है, देखो बेटा एक चीज सुन लो, ध्यान से सुन लो, इसमें लेबर्स के लिए ऐसा कुछ भी नहीं बोला गया है, किसानों के लिए भी इसमें कोई भी बात नहीं बोली गई है। देखो इनमें सिंपल सी बात है, जैसे कि मान लो कि आप सड़क पे जा रहे हो, ठीक है, आपके पास खाने के लिए कुछ नहीं है, आप जाओगे क्या करोगे, किसी के सामने जाके हाथ फैलाओगे, कहोगे कि थोड़ा सा मेरे को खाना दे दो, मुझे खाना है। अब आपकी क्या होगी, ये कंटिन्यूसली आपकी आदत बन जाएगी और आप काम करना क्या करोगे, बंद कर दोगे। तो गवर्नमेंट ने बोला कि हम ऐसा नहीं चाहते हैं कि आप काम करना बंद करो, आप जो दूसरों के सामने जाके हाथ फैला के मांग रहे हो, हम क्या करेंगे, आपके ऊपर हम इन्वेस्टमेंट करेंगे और आप काम करो, फिर उससे जो प्रॉफिट होगा उससे लिक्विडिटी बनेगी पूरी मार्केट के अंदर। तो ये जो कहानी है ना, काफी एक लॉन्ग चेन है और इस लॉन्ग चेन को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे जो अमाउंट है वो इन्फ्यूज किया गया है, ठीक है। चलो अच्छा, दूसरी न्यूज देखो, यहाँ पे एक और इन्वेस्टमेंट की बात आ गई पीएम केयर फंड के बारे में। इसके फंड के बारे में हम लोगों ने ऑल्दो ऑल्दो कई बार बात करी है, मीडियम ओके स्मॉल, ठीक है, <clears throat> नितिन गडकरी जी, ये भी तुम लोग बता ही लेते हो, मुझे पता है तुम लोग आजकल बड़े स्मार्ट हो गए हो। सेशन को लाइक और शेयर जरूर से कर देना, इतना काम कर लिया करो। देखो ओके, ठीक है। अब देखो यहाँ पे सबसे पहली चीज पीएम केयर फंड के बारे में एक न्यूज आई है, लेकिन पहले हम लोग जरा ये जान लेते हैं पीएम केयर फंड होता क्या है। तो अभी जब कोविड नाइन्टीन बिल्कुल पेंडेमिक के तरीके से पूरे वर्ल्ड में फैलना शुरू किया है, तो उस टाइम पे इंडिया के अंदर बनाया गया एक फंड जिसके अंदर काफी सारे लोगों ने अपने द्वारा जितना वो डोनेट कर सकते थे उतना डोनेशन दिया गया। अब पीएम फंड का अगर पूरा नाम पूछा जाए तो पूरा नाम क्या हो जाएगा? प्रधानमंत्री सिटीजन, प्रधानमंत्री citizen assistance, assistance and relief emergency, ठीक है, रिलीफ इन इमरजेंसी। तो एक तरीके का ऐसा ये फंड बनाया गया है कि इंडिया को जब इमरजेंसी पड़ेगी उस टाइम पे इसमें से पैसा निकाला जा सकता है। अब आपको अगर याद हो तो इंडिया का जो पार्लियामेंट है, जो संविधान है, उसके अंदर दो फंड के बारे में बात करी जाती है। एक होता है कंसोलिडेटेड फंड जिसको हम संचित निधि कहते हैं, और एक होता है कंटिजेंसी फंड जिसको हम इमरजेंसी फंड के नाम से भी जानते हैं। यही चीजें तो होती हैं। तो अब आप मुझे ये बताओ कि ये जो पीएम केयर्स फंड के अंदर पैसा आएगा वो इन दोनों में से कौन से वाले फंड के अंदर जाएगा? <coughs> राइट, आंसर करके बताओ यहाँ पे, जल्दी से आंसर करो। अगर मैंने बोला पीएम केयर फंड के अंदर जो पैसा आया है वो इन दोनों में से कौन से फंड के अंदर जाएगा। अब इसमें देखो हुआ क्या है, 3100 करोड़ रुपीस का जो यहाँ पे फंड कलेक्ट हुआ था पीएम केयर फंड के अंदर, अब ये अमाउंट रीलोक आप कह सकते हो कि इसको दिया गया है, किसके लिए एलोकेट किया गया है? उन लोगों के लिए जो एक जगह से दूसरी जगह पे जा रहे हैं, यानी कि जो माइग्रेंट्स हैं उनके लिए पैसा एलोकेट किया गया है। देखो सिंपल है, यहाँ पे पीएम केयर्स के अंदर जितना भी पैसा आया, इन्होंने बोला भैया इसमें से थोड़ा पैसा निकाल लो और ये पैसा उनके लिए होगा जितने लेबर वगैरह है ना, देखो यहाँ पे इमेज भी मैंने लगा दी है, जितने लेबर वगैरह हैं एक जगह से अपनी स्टेट के अंदर वापस जा रहे हैं। लेकिन अगर आप इनकी सच्चाई देखो, अगर मैं आपको रियलिटी बता रही हूँ, सबसे बुरी अगर इस टाइम पे किसी की हालत है तो वो यही वर्ग आपको देखने को मिल रहा है। इन मतलब इन लोगों की कंडीशन ऐसी हो गई कि इंसान अगर वहां से क्रॉस कर रहा है तो उसकी खुद की इच्छा होती है कि यार इनके लिए कुछ तो करना चाहिए, वैसी वाली कंडीशन यहाँ पर हो गई है। तो पे अभी भी तुम लोग का कंटिजेंसी किसी का कंसोलिडेटेड तो नहीं आ रहा ना, कंटिजेंसी फंड के अंदर आएगा, बिल्कुल करेक्ट है यहाँ पे कंटिजेंसी फंड के अंदर आएगा। और यहाँ से जब पैसा निकालना होता है तो आपको किससे परमिशन लेनी होती है, प्रेसिडेंट से परमिशन लेनी होती है। और जब कंसोलिडेटेड फंड हम बोलेंगे तो यहाँ से परमिशन लेनी पड़ेगी आपको, कहाँ से, संसद से परमिशन लेनी पड़ेगी, तब आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से अमाउंट निकाल सकते हो। Consolidated fund of India article number 266 हो जाएगा और contingency fund of India article number 267 हो जाएगा। जब भी इमरजेंसी के लिए कोई भी फंड बनाया जाएगा तो उसका पैसा कहाँ जाएगा, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के अंदर ही जाता है और वहीं से पैसा निकाला जाता है। जैसे कि मान लो कोई भी नेचुरल डिजास्टर आया, मान लीजिए अर्थक्वेक आ गया, भूकंप आ गया, अब पैसा कहाँ से निकालेंगे, कंटिजेंसी फंड से निकाला जाएगा। मान लो वॉर हो गई, ऐसा कुछ भी हो जाता है तो उस केस में जो पैसा है वो कहाँ से आएगा, कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया से आता है। तो इतना अमाउंट यहाँ पे एलोकेट करने की बात बोली गई है। अब ये एक चीज ध्यान देना, एलोकेट करने की बात जरूर बोली गई है, लेकिन ये नहीं बताया है कि एलोकेशन कैसे किया जाएगा। बात समझ रहे हो, एलोकेट किया जाएगा। इन्होंने बोला कि एक हज़ार के आसपास का जो अमाउंट जाएगा वो लेबर्स के लिए होगा। भाई लेबर्स के लिए होगा, बट कैसे होगा ये भी तो बता दो। देखो ये जो स्टेटमेंट हम आपको देते हैं ना, कभी ये मत सोचना कि मैं किसी पार्टी को फेवर कर रही हूँ या फिर नहीं कर रही हूँ, ठीक है। ये वो चीज़ें हैं जो आपके न्यूज़पेपर में आती हैं और जब तक आप उसकी एनालिसिस नहीं करोगे तब तक कोई फ़ायदा नहीं होता न्यूज़पेपर को पढ़ने का। तो बिल्कुल मत सोचना कि यार ये पॉलिटिकल चीज़ें अलग करो, नॉलेज की चीज़ों को पॉलिटिक्स से बिल्कुल अलग रखा करो, ठीक है। या देखो अब क्या बोल सकते हैं इसके लिए, हम लोग कुछ कह नहीं सकते ना, बस यहाँ पे ये ध्यान रखो कि ऐसा हुआ है, ठीक है। चलिए अच्छा, ओके फाइन फाइन फाइन। तो यहाँ पे बस ये चीज़ याद रखना। अब देखो ये जो फंड आया है इसमें वन थाउजेंड के अप्रॉक्स जो पैसा है वो तो लेबर्स के लिए गया। अब इसमें एक चीज़ और बोली गई है कि जो वेंटिलेटर्स बनाए जा रहे हैं या जो मास्क बनाए जा रहे हैं या सैनिटाइजर्स बनाए जा रहे हैं, इनमें भी हम लोग बहुत सारा इन्वेस्टमेंट करेंगे और उस इन्वेस्टमेंट के लिए भी जो पैसा है वो इसी में से दिया जाएगा। तो ओवरऑल इस फंड में से कितना अमाउंट निकाला गया है, थ्री वन जीरो जीरो करोड़ रुपीज़ का अमाउंट निकाला गया है और इंडिया के अंदर इसको बांटा गया है, ठीक है। देखो यहाँ पे टेन परसेंट की जो बात आपने बोली है ना, वो ये है कि टेन परसेंट ऑफ इंडिया जीडीपी, यानी कि इंडिया की जो जीडीपी है उसका टेन परसेंट का जो अमाउंट है वो अब खर्चा किया जाएगा हेल्थ सेक्टर के ऊपर। अगर हम पूरे वर्ल्ड में देखें तो सबसे ज़्यादा पैसा इस टाइम पे जीडीपी का जो खर्च किया जा रहा है वो जापान के द्वारा खर्च किया जा रहा है। अप्रॉक्स यहाँ पर आप देखो तो twenty one percent of GDP Japan खर्चा कर रहा है। दूसरे नंबर पे यूएसए आ जाता है। तो इंडिया तो बहुत पीछे कहीं जाके स्टैंड करता है, क्योंकि ये तो इंडिया में सिर्फ टेन परसेंट हो रहा है। बेटर है, बहुत बेटर है। पहले अगर देखो तो अप्रॉक्स टू परसेंट होता था, ये तो टेन परसेंट इन्वेस्ट किया जा रहा है, तो ये अपने आप में एक बड़ा फिगर है। अब देखो एक और सर्वे निकाला, इसी के साथ एक और सर्वे था जिसमें बोला जा रहा है कि अस्सी परसेंट जो अर्बन वर्कर्स हैं, यानी कि शहरों में जो लोग काम करते हैं, उसमें अस्सी परसेंट ऐसे लोग हैं जिनकी जॉब चली गई है। अब भाई अस्सी परसेंट अगर अर्बन एरिया के लोग हैं जिनकी जॉब गई है, तो अब आप समझ सकते हैं कि रूरल एरिया का फिर क्या हाल हुआ होगा, जो लोग गांव के क्षेत्र में काम करते हैं उनकी क्या हालत हुई होगी। तो बस यहाँ पे जरा आपको याद क्या रखना है मनरेगा के बारे में। क्या याद रखोगे, मनरेगा कब से शुरू हुआ है बताना नितेश। एक्चुअली बेटा ये सारे कमेंट पढ़ नहीं पा रहे ना अभी, पहले तो हम सारी चीजें बता लेते हैं। चलिए अच्छा, इस चीज को ध्यान से सुनना है। यहाँ पे जब हम बात करेंगे ना मनरेगा के बारे में, तो मनरेगा जो है वो एक ऐप से आया था 2005 में। इसके अंदर अभी जो मैंने आपको एक स्कीम बताई थी ना, गरीब कल्याण योजना, उसके अंदर बोला गया था कि वन एटी टू रुपीज जो दिए जाते थे सौ दिनों के काम के लिए, जो मिलता था ना, पैसे दिए जाते थे, हंड्रेड डेज का गारंटी काम मिलता था। तो यहाँ पे इस अमाउंट को बढ़ा के कितना कर दिया गया, टू जीरो टू कर दिया गया। तो मनरेगा के अंदर भी लोगों को काम दिया जा रहा है। जैसे कि आपको याद होगा कि गुजरात के अंदर एक स्कीम शुरू करी गई थी जिसमें बोला गया था कि मानसून आने वाला है, तो जितने भी एरियाज हैं जहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा कलेक्ट हो जाता है सुजलाम सुफलाम नाम का एक कैंपेन शुरू किया। वहां पे क्या होगा, जितने भी लोग मनरेगा के अंदर काम करते हैं उनको काम प्रोवाइड किया जाएगा। तो स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे काम तो कर रही है, लेकिन वही बात है ना कि हर एक पर्सन को प्रॉफिट हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये काफी ज्यादा मैटर करता है। इसके बाद देखो न्यूज के पार्ट पे एक और न्यूज आ गई। भाई मौसम विभाग आजकल तो बड़ी सारी चीजें यहाँ पे रिलीज करता चला जा रहा है। आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल सेंटर, जिसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, नई दिल्ली के अंदर है, इनके द्वारा अभी हाल ही में एक रिपोर्ट जारी करी गई है जिसमें देखो क्या बोला गया है, इस बार जो मानसून है वो टाइम से पहले आने जा रहा है। हर चीज़ इस बार इंडिया के अंदर टाइम से पहले होने जा रही है और 2020 तो ऐसा वाला ईयर बन चुका है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ हो ही रही है। तो इस बार क्या हो रहा है, जो मानसून है वो अंडमान निकोबार में अराउंड सिक्सटीन्थ ऑफ मई को आ जाएगा। ये आईएमडी के द्वारा एक रिपोर्ट जारी करी गई है। देखो आईएमडी ने अभी क्या किया था, कुछ टाइम पहले आईएमडी न्यूज में आया था, अगर आपको ध्यान हो। आईएमडी ने इंडिया का मैप बनाया, ठीक है, फोरकास्ट का काम करता है ना, पूरा क्लाइमेट कहाँ पे कैसा रहेगा, वेदर कैसा रहेगा, ये सारी इंफॉर्मेशन कौन देता है, आईएमडी देता है। आईएमडी ने क्या किया, इंडिया का मैप ड्रॉ किया और उसमें जो पीओके वाला एरिया था उसको इंडिया के अंदर इंक्लूड करके दिखाया और वहाँ का क्लाइमेट कैसा रहेगा ये भी उन्होंने जानकारी दी है। तो बस ये ध्यान रख लीजिएगा कि आईएमडी का काम क्या होता है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है और इस बार का जो मानसून है वो कब आ जाएगा अंडमान निकोबार में, 16 तारीख को। अब आपके दिमाग में ये आएगा 16 तारीख को मानसून आएगा तो अच्छी बात है ना, आ जाए, क्या फर्क पड़ रहा है, यही आएगा ना। ओके चलो ठीक है, बस अब पॉइंट पे यहाँ पे वापस आओ। अब देखो यहाँ से ध्यान क्या रखना है आपको, आईएमडी के पार्ट पे देखो क्या चीजें याद रखनी है। यहाँ पे ये बोला गया है कि जो बंगाल की खाड़ी है, जो बे ऑफ बंगाल है, यहाँ पे बहुत ज्यादा जो प्रेशर है वो आपका लो प्रेशर क्रिएट होने वाला है। जब लो प्रेशर क्रिएट होगा तो सीधी सी बात है कि जो हवाएं होंगी, जो विंड्स का मूवमेंट होता है वो हमेशा कहाँ से होता है, हमेशा कहाँ से होगा, high pressure to low pressure होता है। तो अगर यहाँ पे बंगाल की खाड़ी में इस जगह पर लो प्रेशर क्रिएट होगा तो हवाएं क्या होंगी, इधर की तरफ मूव करना शुरू करेंगी। और जब भी मानसून आता है तो एक चीज याद रखिएगा, मानसून में आपको दो तरीके की हवाएं मिलती हैं। पहला होता है साउथ वेस्ट मानसूनल विंड, दूसरा होता है नॉर्थ ईस्ट मानसूनल विंड। ये वो हवाएं होती हैं जो इंडिया में मानसून को लेके आती हैं और नॉर्थ ईस्ट वाली जो होती हैं वो इंडिया से मानसून को वापस लेके जाती हैं। यहाँ पे देखो जो आपको ब्लू कलर की लाइंस नजर आ रही हैं ये इंडिया में मानसून को लेके आएगी और जो रेड कलर की लाइन नजर आ रही है ये इंडिया से मानसून को वापस लेके जाती है। पॉइंट टू बी रिमेंबर, जरा ध्यान से इस चीज को समझिएगा। साउथ वेस्ट मानसूनल विंड जब चलती हैं तो सबसे पहले ये कौन से स्टेट में आती है, केरला में, और इनकी वजह से जो सबसे ज्यादा बारिश होती है वो होती है मौसनग्राम के अंदर। ये कहाँ पर है, मेघालय के अंदर है। दूसरी तरफ नॉर्थ ईस्ट वाली, इनकी वजह से अगर देखा जाए तो पहले तो ये जान लो कि ये सबसे पहले कहाँ पहुंचती हैं, तो पंजाब हरियाणा का जो हिमालय वाला एरिया है वहां पे सबसे पहले ये पहुंचती हैं और इनकी वजह से सबसे ज्यादा जो बारिश होती है वो कहाँ होती है, तमिलनाडु के अंदर। ये काफी इंपॉर्टेंट एक कॉन्सेप्ट है और ये वाला जो पॉइंट है ना, this is favourite of SSC, ये एसएससी का फेवरेट क्वेश्चन है।
ओके, अब देखो होता क्या है, जब इस जगह पे क्या होगा, लो प्रेशर होगा तो ऑस्ट्रेलिया की तरफ से जो विंड्स चल रही होंगी वो कुछ इस तरीके से इंडिया में आना शुरू करेंगी। इंडिया में आने के बाद इनका जो टर्न होता है वो इधर की तरफ हो जाता है। तो देखो ये जो हवाएं हैं साउथ की तरफ से आ रही हैं, साउथ की तरफ आने के बाद देखो वेस्ट की तरफ मुड़ रही है, है ना। इसकी वजह से इसका नाम क्या रखा जाता है, साउथ वेस्ट मॉनसूनल विंड इसका नाम रखा जाता है। ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो जाता है। यूजुअली जो मानसून होता है ये आपका जून जुलाई के अंदर आता है, लेकिन इस बार जो है ये काफी पहले आने जा रहा है। लास्ट ईयर अगर देखा जाए तो लास्ट ईयर ये ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मे को आया था और इस बार एक हफ्ते पहले अंडमान निकोबार पे स्ट्राइक करने जा रहा है। अंडमान निकोबार की लोकेशन ये यहाँ पर आपको नजर आ रही है, ठीक है। अब देखो अंडमान निकोबार आया है तो अंडमान निकोबार की कैपिटल क्या हो जाएगी, पोर्ट ब्लेयर होगी। एक इंपॉर्टेंट चीज, अंडमान को और निकोबार को जो लाइन अलग करती है या जो चैनल अलग करता है उसका नाम क्या है, टेन डिग्री चैनल है। इसके अलावा एक और पॉइंट जान लो, यहीं पे अब आ गए हो, लगे हाथ पहुंच गए अंडमान निकोबार, तो Barren Island, Barren Island India का इकलौता एक्टिव वॉल्केनो है। सक्रिय ज्वालामुखी इंडिया का कौन सा है, बैरन आइलैंड है। नारकोंडम आइलैंड भी यहीं पर मिलेगा अंडमान निकोबार के अंदर। एक पॉइंट और, Saddle Peak, Saddle Peak, Saddle Peak जो है ये माउंटेन रेंज भी है और नेशनल पार्क भी है। किस जगह पर लोकेटेड है, तो ये आपको अंडमान में देखने को मिलेगा। बस ये चीज याद रखना, अंडमान निकोबार के बीच में जो डिवाइडिंग लाइन है उसको हम क्या कहते हैं, that is ten degree channel. और जहां पे इंडिया की टेरिटरी खत्म होती है, या हम ये कह सकते हैं इंडिया का जो सदर्न मोस्ट पॉइंट है, दक्षिणी बिंदु है, वो किस नाम से जाना जाता है, इंदिरा पॉइंट के नाम से जाना जाता है, या फिर पिग्मेलियन पॉइंट के नाम से इसको जाना जाता है। बात समझ में आ गई, यहाँ तक सारे पॉइंट क्लियर हो गए? यार देखो राजस्थान में बारिश क्यों नहीं होती इसके बारे में मैं आपको सिर्फ एक लाइन बताऊंगी, लेकिन जब हम लोग फाउंडेशन बैच में पढ़ेंगे ना मानसून, तो वहां पे डिटेल में बात करेंगे। देखो ये वाला जो रीजन है ना, यहाँ पर, यहाँ आपको मिलेगी अरावली की पहाड़ियाँ, है ना, अरावली रेंजेस यहीं पे तो है। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि अरावली की जो पहाड़ियाँ हैं उनकी ऊंचाई अब ज़्यादा बची है नहीं। ये क्या हो गया, यहाँ पे बहुत ज़्यादा अपरदन हुआ, इरोजन हुआ, जिसकी वजह से इसकी जो हाइट है वो धीरे धीरे करके कम होती चली गई। अब जब हवाएं यहाँ से आती हैं तो इन हवाओं को कहीं पे टकराने के लिए जगह तो चाहिए होगी ना। जब हवाएं टकराएंगी, रुकेंगी, तभी तो रेनफॉल होगी, तभी तो बारिश होगी ना। तो जैसे ही ये हवाएं यहाँ से आती हैं तो ये अरावली को क्रॉस करके निकल जाती हैं, जिसके कारण राजस्थान का ये जो एरिया है यहाँ पर आपको बहुत ही कम वर्षा देखने को मिलती है। मिनिमम रेनफॉल का एरिया आपको ये मिलेगा, ठीक है। यहीं पे देखो मिलेगा आपको क्या, थार डेजर्ट। अब इसको डेजर्ट, डेजर्ट क्यों बोलते हैं, मरुस्थल क्यों बोलते हैं? किसी जगह को मरुस्थल बोलते हैं तो इसका मतलब यहाँ पे ये नहीं होता है कि वहाँ पे आ, पूरी सैंड होती है इसलिए उसको मरुस्थल बोलते हैं, नो। इसलिए किसी भी जगह को डेजर्ट बोला जाता है अगर वहाँ पे जो रेनफॉल है, जो वर्षा है बहुत कम होती है, मिनिमम से भी कम होती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम डेजर्ट की कैटेगरी के अंदर रखते हैं। बात समझ में आई, पॉइंट क्लियर हुआ यहाँ पे?
चलो अच्छा, करेक्ट, हाईएस्ट पीक हो जाएगा इसका गुरु शिखर। अब आ जाओ सवालों पे। सबसे पहला जो क्वेश्चन है उसके बारे में बात करते हैं। देखिए सवाल, अच्छा हाँ एक चीज और, अगर कोई आपका क्वेश्चन छूट जाता है जो हम नहीं देख पाते हैं, प्लीज वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट बॉक्स में अपना सवाल ड्रॉप कर दिया करो, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। देखो पहला क्वेश्चन आज का क्या है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है मेल, यहाँ पे मेलबर्न क्रिकेट क्लब, ठीक है, जिसको हम एमसीसी के नाम से जानते हैं। आपको बताना है कि अभी हाल ही में इसके अंदर किसको अध्यक्ष के रूप में दूसरी बार चुना गया है, मतलब सेकेंड टर्म के लिए इनका अपॉइंटमेंट किया गया है, कहाँ पर, मेलबर्न क्रिकेट क्लब के अंदर। अब मेलबर्न क्रिकेट क्लब आया है तो ऑब्वियस सी बात है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ होगा, मेलबर्न के अंदर लोकेटेड होगा। अब आपको बताना है कि किसका अपॉइंटमेंट किया गया है, तो कुमार संगकारा का अपॉइंटमेंट किया गया है। कौन सी कंट्री की तरफ से ये खेलते हैं, तो आंसर हो जाएगा श्रीलंका की तरफ से। अब देखो क्रिस गेल आया तो कंट्री कौन सी होगी, वेस्ट इंडीज हो जाएगी। सचिन तेंदुलकर बताने की जरूरत नहीं है, नाम ही काफी है। अगला सुनील गावस्कर जी, तो ये भी नाम ही काफी है। वैसे सुनील गावस्कर जी बहुत जल्दी अनअकैडमी पे भी आने वाले हैं। अगला देखो रिकी पॉन्टिंग, तो ये ऑस्ट्रेलिया की तरफ से। अब जरा हम बात करेंगे इनके बारे में। देखो फॉर्मर श्रीलंकन स्किपर, यानी कि ये एज अ कैप्टन भी काम कर चुके हैं श्रीलंका की टीम के अंदर। अब इनको दोबारा से इनका कार्यकाल शुरू किया गया है। सबसे बड़ा पॉइंट, सबसे बड़ा फैक्ट ये है कि ये पहली बार ऐसा हुआ है कि कोई नॉन ब्रिटिश प्रेसिडेंट है जो मेलबर्न क्रिकेट क्लब के अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। नॉन ब्रिटिश, जरा इस चीज को ध्यान रखिएगा। हो सकता है आपसे सवाल ऐसे ना पूछा जाए, यहाँ पे जो पॉइंट लिखा हुआ है ना, हो सकता है आपसे इस तरीके से क्वेश्चन ना पूछा जाए, यहाँ पे लिख दिया जाए कि नॉन ब्रिटिश प्रेसिडेंट कौन चुने गए, तो भी आंसर क्या हो जाएगा, कुमार संगकारा जी के ही नाम आपके आना चाहिए। ठीक है बेटा, उसको प्रोनाउंस आप यही करोगे, इसका प्रोनाउंसिएशन यही होगा, ठीक है। चलो अब आ जाओ जरा मैप पे। श्रीलंका आया था ना, तो श्रीलंका के बारे में कुछ पॉइंट पहले जान लो। श्रीलंका की कैपिटल क्या होगी, कोलंबो और जयवर्धनेपुरम कोट्टा। करेंसी क्या होगी, श्रीलंकन रुपी। राष्ट्रपति यहाँ के कौन हो जाएंगे, गोटाबाया राजपक्षे। और यहाँ के पीएम कौन हो जाएंगे, महिंदा राजपक्षे। यानी कि ओवरऑल अगर देखा जाए तो जो राजपक्षे फैमिली है वो यहाँ पे डोमिनेट करती है, ठीक है। अब मैप के पार्ट पर जरा ध्यान से देखिएगा, ये जो आपको जगह नजर आ रही है, ये वाला जो एरिया नजर आ रहा है, हाँ वो देखी थी ना अभी रामायण चल रही थी, सबने अच्छे से घर पे बैठ के रामायण देखी ना, सच्चाई से बताओ हाँ या ना, जल्दी बताओ, जल्दी बताना जरा, सबने रामायण देखी है। सेशन को यार प्लीज शेयर करते जाया करो, सबकी नींद खराब कर दो, कर दो नींद खराब, क्योंकि पढ़ने के लिए नींद खराब करना कोई बड़ी बात नहीं होती है। सबने देखी थी ना रामायण, जल्दी से बोलो। <clears throat> ओके, अब देखो एक चीज ध्यान रखो, ये जो एरिया आपको मिल रहा है ये एक कनेक्टिविटी पॉइंट है जो आपको तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में मिलेगा। यहाँ पे इंडिया की कौन सी स्टेट है, तमिलनाडु, और ये हो जाएगा श्रीलंका। इनके बीच में आपको एक जगह नजर आ रही है जिसको बोला जाता है पाल्क स्ट्रेट या फिर पाल्क बे। इंपॉर्टेंट है, याद रखना, तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में आपको ये मिलेगी।
श्रीलंका में ऊपर की तरफ देखो तो यहाँ पे आपको मिलेगा जाफना। जाफना क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अभी हाल ही में जाफना का जो एयरपोर्ट है जो काफ़ी लंबे टाइम से बंद पड़ा हुआ था, इसको दोबारा से शुरू किया गया है और यहाँ पे फ्लाइट चलना शुरू हो गई है जो सीधे कनेक्टिविटी प्रोवाइड करेगी किसको? तमिलनाडु को। नेक्स्ट पॉइंट देखो, नीचे की तरफ यहाँ पर आपको एक पोर्ट मिलेगा जिसका नाम है हम्बनटोटा पोर्ट। कुछ याद आया? हाँ, yes ma'am, yes ma'am, no ma'am, yes ma'am, Hambantota port. ठीक है, हम्बनटोटा पोर्ट अगर देखा जाए तो चाइना के द्वारा इसको 99 इयर्स के लिए लीज पे लिया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा मटाला एयरपोर्ट, मटाला एयरपोर्ट जो है वो एयर यहाँ पे आपको श्रीलंका में मिलेगा। इंडिया के द्वारा बोला गया है कि वो इसको डेवलप करने का काम करेंगे, लेकिन ऑफिशियली अभी ऐसा कुछ नहीं बोला गया है कि हम इसके ऊपर डेवलपमेंट करने का काम कर रहे हैं। यहीं पर आपको मिलेगा लोटस टावर कोलंबो के अंदर, जो डेवलप किया गया है किसके द्वारा? चाइना के द्वारा। ठीक है, और एक चीज और, एक पॉइंट और, मीजल्स, मीजल्स पूरी तरीके से खत्म जिस कंट्री में किया जा चुका है वो कंट्री कौन सी है? That is Sri Lanka. ये 2019 में हुआ था, तो अगर एग्जाम में पूछा जाता है तो प्लीज इसको आप मार्क कर सकते हो, Sri Lanka will be the right answer. India Sri Lanka के बीच में जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम क्या है? स्लाइनेक्स है। दूसरी कौन सी हो जाएगी? मित्र शक्ति। मित्र शक्ति नाम की जो एक्सरसाइज इंडिया श्रीलंका के बीच में होती है, यह अभी हाल ही में पुणे के अंदर ऑर्गेनाइज करी गई थी। यहाँ पे देखो गल्फ ऑफ मन्नार नजर आ रहा है, ऊपर की तरफ आप देखोगे तो पाल्क स्ट्रेट है और यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है। तो गल्फ ऑफ मन्नार, मन्नार की खाड़ी और बे ऑफ बंगाल यानी कि बंगाल की खाड़ी, इन दोनों के बीच में आपको क्या मिल रहा है? पाल्क स्ट्रेट देखने को मिलेगा। यहीं पर आपको एक आइलैंड भी मिलता है, इसी जगह पर एक आइलैंड है जिसका नाम है पेम्बन द्वीप या फिर पेम्बन आइलैंड, जहां पर रामेश्वरम लोकेटेड है। बात समझ में आ गई? ये पूरी लोकेशन समझ आई सबको? देखो कुछ लोगों का अब हो रही है। गुड मॉर्निंग, <clears throat> गुड मॉर्निंग। मैं सोच रहा हूँ इंडिया से श्रीलंका चला जाऊँ। अच्छा क्या करोगे श्रीलंका जाके? चलो अच्छा, क्वेश्चन नंबर टू का आंसर करो, इसका आंसर करके बताओ क्या बनेगा। हम्म, इसका आंसर करो, आंसर क्या बन जाएगा यहाँ पे? सवाल में पूछा जा रहा है सबसे पहली ऐसी इंडियन की टेनिस प्लेयर कौन बनी है जिनको अभी हाल ही में फेड कप हार्ट अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है एशिया ओशियानिया जोन के लिए। अब आप सोचोगे मैम व्हाट इज ओशियानिया, तो ओशियानिया से याद रखना ऑस्ट्रेलिया प्लस न्यूजीलैंड और प्लस वहाँ पे जितने भी छोटे छोटे आइलैंड्स हैं ना, जैसे कि न्यू पेपुआ गिनी हो गया, तो ये जितने छोटे आइलैंड्स हैं ऑस्ट्रेलिया के आसपास उन सबको मिला के क्या बोला जाता है? ओशियानिया बोला जाता है। यानी कि एशिया और ओशियानिया जोन के लिए ये कप किसको मिला है? तो आंसर बन जाएगा यहाँ पे सानिया मिर्जा को इससे सम्मानित किया गया है। पहली बार ऐसा है कि फर्स्ट इंडियन टेनिस प्लेयर है, फर्स्ट इंडियन टेनिस प्लेयर, ध्यान रखिएगा ये चीज। अब देखो बैडमिंटन अगर पूछा जाएगा तो बैडमिंटन के लिए पीवी सिंधु को अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है और जो इंटरनेशनल लेवल पर बैडमिंटन की फेडरेशन है उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये भी बता देते हैं, कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर लोकेटेड है। ठीक है, अगला देखो यहाँ पे इस क्वेश्चन का आंसर करो, ये तो इजी वाला है, ये कोई गड़बड़ नहीं करेगा। सानिया मिर्जा, सानिया मिर्जा, यार गला खराब हो गया मुझे लग रहा है, अब ये मत बोलना मैम कोरोना हो गया प्लीज। इसका आंसर करो। यहाँ पे सवाल में पूछा जा रहा है कि FIFA under 17 women world cup जो है, जिसको अभी हाल ही में बोला गया है कि पहले ये होना था 2020 में, अब इसको पोस्टपोन कर दिया गया है 2021 के लिए। क्वेश्चन आपसे यहाँ पे सिंपली पूछ रहा है कि कौन सी कंट्री है जहां पर इसको आयोजित किया जाएगा, होस्ट कंट्री का नाम पूछा जा रहा है, तो आंसर बन जाएगा यहाँ पे इंडिया। इंडिया इसको होस्ट करने वाला है। तो पहले तो हम लोग जरा इसके बारे में कुछ न्यूज़ देख लें, उसके बाद आते हैं ऑप्शंस के साथ थोड़ा सा खेला जाएगा। तो फीफा अंडर 17 जो है इसको भी पोस्टपोन किया गया है और अब ये फेब 2021 में खेला जाएगा। इसको अभी नवंबर 2020 में आयोजित किया जाना था। फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा, तो ये मिलेगा जूनिच स्विट्जरलैंड के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओ, देखो जरा ध्यान से समझना है इसको। 2021 अंडर 20 फीफा मेन कप जो होना था वो इंडोनेशिया में। 2021 अंडर 17 मेन कप कहाँ, पेरू के अंदर। पेरू कहाँ पर है, ये साउथ अमेरिका के अंदर मिलेगी, जहाँ पे चिली नाम की कंट्री है ना, उसके जस्ट ऊपर आपको मिलेगी। अगला है 2021 अंडर 17 विमेन वाला, ये कहाँ, इंडिया के अंदर इसका आयोजन होना है। यहाँ पे डायरेक्टली मैंने नया वाला लिखा है, पुराना वाला नहीं लिखा है, ठीक है। 2022 फीफा का जो मेन वर्ल्ड कप होना है ट्वेंटी सेकेंड एडिशन, ये कहाँ होगा, दोहा के अंदर इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा। दोहा किसकी कैपिटल हो जा, हाँ किसकी कैपिटल है, कतर की कैपिटल है। अगला 2026 जो कि ट्वेंटी थर्ड एडिशन होगा, इसका आयोजन तीन देशों के द्वारा मिलकर किया जाएगा, यूएसए, मैक्सिको एंड कनाडा। सारे पॉइंट क्लियर हुए? श्रीलंका इंडिया से वाटर के थ्रू कनेक्ट करता है, लैंड बॉर्डर नहीं है, लैंड बॉर्डर इसका कनेक्ट नहीं होता है, ठीक है। अब आ जाओ जरा ऑप्शंस पे। देखो रशिया, रशिया के अंदर ब्रिक्स का सम्मेलन आयोजित किया जाएगा और इसके साथ में एससीओ का सम्मेलन भी यहाँ पर आयोजित किया जाएगा। 2018 में जो फीफा हुआ था वो रशिया के अंदर ही खेला गया था। अर्जेंटीना किस चीज को होस्ट करेगी, तो अर्जेंटीना की कैपिटल हो जाएगी ब्यूनस आयर्स और यहाँ पे जी ट्वेंटी का सम्मेलन 2018 में आयोजित किया गया था। 2019 वाला जापान, 2020 वाला सऊदी अरेबिया, 2021 वाला इटली और 2022 वाला इंडिया के अंदर ऑर्गेनाइज किया जाएगा। कौन सा, जी ट्वेंटी का सम्मेलन। अगला लिखा हुआ है स्पेन। स्पेन ने किसकी मेजबानी करी है, तो स्पेन के अंदर जो कैपिटल है मैड्रिड, वहां पे कॉप 25 को आयोजित किया गया था। और कॉप 26 कहाँ पर होगा, जरा कमेंट सेक्शन में आंसर करो। कॉप का फुल फॉर्म क्या है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, याद रखिएगा कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज इसका फुल फॉर्म होगा। 26 वाला इसको ऑर्गेनाइज कहाँ पे किया जाएगा, जल्दी बोलो। नितेश नहीं बेटा, देखो मैं यही बोल रही हूँ, हर एक कमेंट नहीं बेटा पढ़ पाएंगे ना, क्योंकि अब सारी चीजें या तो हम आपको यहाँ बता लें या फिर हम सारे कमेंट्स पढ़ लें, तो ये प्रॉब्लम होती है, ठीक है। जल्दी आंसर करके बताओ कॉप 26 कहाँ पर आयोजित करी जाएगी। ठीक है, ठीक। नेक्स्ट देखो यहाँ पे अगला सवाल क्या है, मनमीत सिंह जी, अभी हाल ही में इनकी डेथ हो गई है। सवाल में पूछा जा रहा है कि कौन से खेल से जुड़े हुए थे, तो ये आंसर बन जाएगा टेबल टेनिस से इनका नाम जुड़ा हुआ था। तो इनकी अभी रिसेंटली डेथ हुई है, तो बस यहाँ पे ये जान लो कि कौन से स्पोर्ट्स से जुड़े थे। जब भी ऐसी कोई भी न्यूज आई बस उनका नाम पता होना चाहिए, उनका स्पोर्ट्स पता होना चाहिए, बाकी एग्जाम में कुछ भी नहीं पूछा जाता है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, ये काफी इंपॉर्टेंट है। जीआई टैग तो आजकल काफी ज्यादा मिलते चले जा रहे हैं, तो यहाँ पे कुछ और जीआई टैग मिले, जरा इनके बारे में बात करते हैं। देखो स्कॉटलैंड में होगा, वेरी गुड आलोक शर्मा जी, अरे वाह तुम लोग मतलब अब याद होने लगा है तुम लोग को। अगला देखो यहाँ पे सवाल क्या है, सोराई कोहवार, ये एक पेंटिंग होती है। अब जरा पहले इस पेंटिंग के बारे में जानो। इसको अभी हाल ही में जीआई टैग दिया गया है। आपको सवाल में पूछा जा रहा है कि ये कौन से स्टेट में करी जाती है। इस पेंटिंग का इस्तेमाल यूजुअली तब किया जाता है जैसे कि मान लो कि घरों में शादी होती है तो जितने कच्चे मकान बने होते हैं ना उसके ऊपर ये पेंटिंग करी जाती है। किससे? जो मिट्टी होती है ना, जो क्ले वाली मिट्टी होती है, चिकनी वाली मिट्टी होती है, उससे यहाँ पे पेंटिंग करी जाती है, इसमें कलर्स वगैरह मिला के। ये नेचुरल कलर्स का इस्तेमाल करते हैं और इस पेंटिंग को अभी हाल ही में क्या मिला है, जीआई टैग दिया गया है। इसका आंसर क्या बन जाएगा, झारखंड के अंदर ये जीआई टैग मिला है। इसी तरीके से मधुबनी पेंटिंग है। मधुबनी पेंटिंग की बात करो तो ये यूनेस्को के अंदर आती है और ये कहाँ की, ये बिहार की हो जाएगी। तो जितनी पेंटिंग्स वगैरह जैसे कि पटचित्र हो गई, ये कहाँ की है, तो ये उड़ीसा की हो जाएगी। तो जितनी पेंटिंग्स आप लोग न्यूज़ में सुनते रहते हो या जितनी पेंटिंग्स मैं आपको स्टैटिक के पार्ट पे बताती हूँ, सारे आपको याद होने चाहिए कि कौन सा कब कहाँ पूछ लिया जाए, कुछ पता नहीं होता है ना। अब देखो सिक्किम, सिक्किम मैंने इसलिए अभी मेंशन किया है क्योंकि सिक्किम के अंदर अभी रिसेंटली फंड आया है। हाँ, दिवाली या शादियों के टाइम पे इसको किया जाता है, ऑब्वियस सी बात है। अब देखो सिक्किम में अभी क्या हुआ था, पूरा का पूरा यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे उनका जो बजट है वो रिवील किया गया था। लेकिन यहाँ से आपको याद क्या रखना है, कंचनजंगा याद रखना है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वही है। और सिक्किम जो है ये नेपाल और भूटान के बीच में आपको बॉर्डर की तरीके से मिलेगा। भूटान का जो आपको एरिया मिलता है ना डोकलाम, डोकलाम नाम की जो जगह है वो चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करती है। और नीचे की तरफ अगर देखोगे तो डोकलाम का बॉर्डर शेयर नहीं होता है, लेकिन भूटान का जो बॉर्डर है वो किसके साथ शेयर होता है, सिक्किम के साथ शेयर होता है। अगला हो गया नागालैंड। नागालैंड के अंदर भी अभी हाल ही में बजट आया था, तो नागालैंड के अंदर जब बजट आया है तो यहाँ से कुछ स्टैटिक के बारे में बात कर लेंगे। हॉर्नबिल फेस्टिवल नागालैंड के अंदर सेलिब्रेट किया जाता है और यहाँ के गवर्नर का नाम क्या है वो आप लोग बताएंगे, चलो हम भी बता देते हैं, आर एन रवि जी यहाँ के गवर्नर हैं। एमपी की बात कर लो, एमपी के अंदर काफ़ी सारी चीज़ें आई हैं, हम लोगों ने कल भी इसके बारे में बात करी थी। तो एमपी में बहुत ज़्यादा चीज़ें अब हम लोग रिवाइज नहीं करेंगे क्योंकि मैक्सिमम हम लोग कई बार कर चुके हैं। बस यहाँ से ये ध्यान रख लो, एमपी के पार्ट पे कान्हा, पन्ना, पेंच और आपका इसके अलावा माधव और फॉसिल नेशनल पार्क, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हो जाएंगे और इसको टाइगर स्टेट और घड़ियाल स्टेट के नाम से जाना जाता है। ये स्टैटिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बता रहे बेटा सारे जीआई टैग आ रहे हैं, परेशान क्यों? तो झारखंड के अंदर इस पेंटिंग को जीआई टैग दिया गया। इसके अलावा देखो तेलंगाना के अंदर तेलई रुमाल जो है इसको जीआई टैग दिया गया। एक्चुअली इसका इस्तेमाल किया जाता था जब यहाँ पे निजाम होते थे ना, उस टाइम पे इसको यूज किया जाता था। इसके बाद देखो यहाँ पे दो और चीजें हैं जिसको तमिलनाडु के अंदर जीआई टैग कल फिर से मिला है। इससे पहले मिला तो चिक्की जो थी खाने वाली गुड़ और मूंगफली वाली उसको मिला था, अब फिर से इनको जीआई टैग मिला है। तो यहाँ पे बस जितनी चीजों को जीआई टैग मिलते जा रहे हैं उसकी लिस्ट आप लोग बना लो और हम भी जल्दी इस लिस्ट को प्रोवाइड करा देंगे ताकि सारी चीजें आपकी यहाँ पे प्रॉपर तरीके से तैयार हो जाए। तो पहले जरा झारखंड का कुछ स्टैटिक डिस्कस कर लेते हैं। झारखंड के सीएम कौन है? हेमंत सोरेन जी। और गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू जी।
एलिफेंट रिजर्व यहाँ पे पूछा जाएगा तो Singhbhum elephant reserve. Dance form कौन सा हो जाएगा? छऊ डांस फॉर्म और पैका हो जाएगा। राज्यसभा सीट्स और लोकसभा सीट्स इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, चौदह और छह का रेशियो रहेगा। फिर देखो यहाँ पे अगला जो यहाँ की विधानसभा है उसमें सीट्स कितनी है? इक्यासी। अभी इलेक्शंस हुए थे ना दो हज़ार उन्नीस में ही तो चुनाव हुए। किसके साथ ये बॉर्डर शेयर करेगा? ओके नहीं, इसके बारे में बताएंगे बताएंगे। अरे भाई अब क्या किया जाए बताओ, जीआई टैग हम लोग देने चले वहां पे, बताओ तुम लोग बोलो तो चलते हैं फिर। अब देखो किसके साथ ये बॉर्डर शेयर करेगा, तो बिहार, यूपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल के साथ इसका बॉर्डर शेयर होता है। अब देखो यहाँ पे ये तो जीआई टैग मिल गया है ना। अच्छा ठीक है, लड़ो मत लड़ो मत, ठीक है, इस पर लड़ने की कोई जरूरत नहीं कि उसको जीआई टैग मिला उसको जीआई टैग नहीं मिला। तो ये देखो यहाँ पर आपको नजर आ रहा है कि तमिलनाडु में अभी जीआई टैग दिया गया था किस चीज को, कठाई मिठाई को जीआई टैग मिला था तमिलनाडु के अंदर। इसके बाद देखो जो लॉक्स हैं और जो साड़ीज हैं इसको भी तमिलनाडु के अंदर जीआई टैग मिला था। और ये जो प्रसाद है ये मंदिरों में दिया जाता है, इसको भी जैसे पंच वो होता है ना चरणामृत होता है, उसको यहाँ पे एज अ जीआई टैग दिया गया तमिलनाडु के अंदर। तो ये वो नाम है जहाँ पे तमिलनाडु को जीआई टैग मिला है। अगला देखो इसके अलावा क्या हो जाएगा, ये कंदमाल हल्दी ओडिशा के अंदर जीआई टैग। अच्छा हाँ, एक चीज और याद रखना, इंडिया में जो सबसे पहला जीआई टैग दिया गया था वो दार्जिलिंग टी को दिया गया था दो हज़ार चार से दो हज़ार पाँच के बीच में। और अभी जो लेटेस्ट वाले जितने मिलते जा रहे हैं इसकी पूरी लिस्ट हम आपको कल प्रोवाइड करा देंगे। आपको करना क्या है, बस उस लिस्ट को क्या करना है, बिल्कुल घोल के पी लेना है, ठीक है। अगला देखो यहाँ पे बीटल लीफ केरला के लिए, और उड़ीसा का रसगुल्ला, रसगुल्ला है, ठीक है, इसको मिला है जीआई टैग। और रसगुल्ला पूछा जाएगा तो, तो वो वेस्ट बंगाल हो ही जाएगा। अच्छा, वेस्ट बंगाल से दार्जिलिंग की जो व्हाइट टी है और जो ग्रीन टी है उसको भी जीआई टैग दिया गया है। तो जितने जीआई टैग हैं सारे याद रखने, ठीक है। चलो अगले सवाल पे आओ। ओके, या सेशन को शेयर करते जाया करो, प्लीज लाइक कर दिया करो, पसंद आया करो तो लाइक कर दिया करो। सुबह सुबह ये जो तुम लोग खाने पीने की बातें करते हो ना, बहुत बुरी बात है। अगला देखो यहाँ पे एनडीबी के बारे में एक सवाल बना है। एनडीबी ने अभी हाल ही में बोला है यूएसडी वन बिलियन का जो लोन है वो कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए दिया जाएगा कौन सी कंट्री को, कंट्री का नाम बताना है तो कंट्री बन जाएगी यहाँ पे इंडिया। इंडिया को ये लोन प्रोवाइड करने की बात बोली गई है, लेकिन देखो एनडीबी आया है ना, तो एनडीबी जो है ये किसके द्वारा बनाया गया था, ब्रिक्स के द्वारा इसको बनाया गया था। कौन से ईयर में ब्रिक्स आया है, तो दो हज़ार नौ में आया है। ब्रिक्स में टोटल कितनी कंट्रीज हैं, पांच दिख रही हैं, Brazil, Russia, India, China and South Africa. South Africa की बात करूं तो इसको बाद में जोड़ा गया है, दो हज़ार दस में इसको इसका हिस्सा बनाया गया, ठीक है। अब देखो पहले हम लोग एनडीबी के बारे में कुछ बात करेंगे, उसके बाद आते हैं ऑप्शन से खेलेंगे। देखिए सबसे पहली चीज दो हज़ार चौदह में एक ट्रीटी साइन करी गई थी, फोर्टजिला ट्रीटी, उसके अंदर एनडीबी का गठन किया गया था और दो हज़ार पंद्रह से इसने काम करना शुरू कर दिया। एनडीबी का मुख्यालय कहाँ पर है, शंघाई चाइना के अंदर मिलेगा। नेक्स्ट चीज आपको जो याद रखनी है, इसमें पांचों मेंबर होंगे, ब्रिक्स के जो पांच मेंबर है, ऑब्वियस सी बात है कि उन्होंने मिलकर ही इसकी स्थापना करी होगी। ऑफिशियल लैंग्वेज क्या है, इंग्लिश हो जाएगी। यहाँ के प्रेसिडेंट कौन है, के वी कामत जी यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। अब आ जाओ ऑप्शंस पे वापस। देखो सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे आपको नजर आ रहा है चाइना। तो चाइना की बात करो तो चाइना के अंदर आजकल न्यूज क्या चल रही है, जो पैंगोलिन है, मैंने आपको बताया था ना, जो एक्सटेंड हो चुका है, इंडेंजर की कैटेगरी के अंदर आता है। ये बोला जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन जो फैल रहा है ये इसी पैंगोलिन की वजह से फैल रहा है। चाइना को तो मतलब आजकल कुछ समझ ही नहीं आ रहा है कि वो कह क्या रहे हैं और कर क्या रहे हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखो, चाइना से कैपिटल हो जाएगी यहाँ पे बीजिंग, पुराना नाम रहेगा यहाँ पे पीकिंग, और इसकी यहाँ पे करेंसी क्या रहेगी, currency will be yen. Next point, Yangtze river जो कि एशिया की सबसे बड़ी नदी है वो आपको मिलेगी चाइना के अंदर, और चाइना का बॉर्डर शेयर होता है नॉर्थ कोरिया के साथ, जहां पे आपको एक रिवर मिलती है यालू रिवर। कौन सी? यालू है, ठीक है, यालू है, लालू नहीं, पता चला लालू मार करके चले वहां ढूंढो बैठ के कहाँ लिखा हुआ है लालू। नेक्स्ट देखो इजराइल। इजराइल में क्या हुआ है, अभी रविन्द्रनाथ टैगोर जी की एनिवर्सरी थी ना, तो यहाँ पे एक स्ट्रीट का जो नाम है उसका नाम रख दिया गया है रविन्द्रनाथ टैगोर जी के नाम पे टैगोर स्ट्रीट। इजराइल के अंदर ये हुआ है। इजराइल की कैपिटल क्या है, जेरूसलम, और ये डिस्प्यूटेड है, विवादित है पैलेस्टीन के साथ में। नेक्स्ट है इराक। जरा आप मुझे बताएंगे इराक के अंदर अभी हाल ही में पीएम के रूप में किसकी नियुक्ति करी गई है? इराक की कैपिटल हो जाएगी बगदाद। इराक के अंदर नए पीएम किसको अपॉइंट किया गया है? वुहान हेडक्वार्टर ऑफ कोरोना, बस पता था मुझे यही बोलोगे तुम लोग, Wuhan the headquarter of corona. Kim Jong, Kim Jong का नाम लाए बिना तुम लोग का दिल कहाँ भरता है। अगला सवाल देखो यहाँ पे क्या है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, इसके नए अध्यक्ष के रूप में अभी हाल ही में किसकी नियुक्ति करी गई है? आंसर बनेगा यहाँ पे वी विद्यावती जी का अपॉइंटमेंट किया गया है। अब देखो पहले तो दीपा मलिक, ये पैरा ओलंपिक से जुड़ी हुई हैं, इन्होंने अपना रिटायरमेंट डिक्लेयर कर दिया है। अगला नाम है संजय कोठारी जी, इनको अभी हाल ही में सीवीसी के रूप में नियुक्त किया गया है, सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के रूप में नियुक्त किया गया है। अब ये बनाया कब गया था, तो संत राम कमीशन के कहने पर इसको फॉर्म किया गया था। अगला नाम है यहाँ पे विमल जुल्का, इनको सीआईसी यानी कि सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। और आखिरी नाम लिखा हुआ है मनोज आहूजा जी, तो सीबीएसई के चेयरपर्सन के रूप में इनकी नियुक्ति करी गई। तो जितने पांच नाम है, पांचों नाम से पांच अपॉइंटमेंट मैंने आपको रिवाइज करा दिए, याद हो गए? हाँ या ना, जल्दी बोलो। <coughs> मुस्तफा जी बिल्कुल करेक्ट है, राइट, ठीक है। नेक्स्ट देखो यहाँ पे अब आया है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया। तो देखो इसका काम क्या होता है, इसका काम ये होता है कि इंडिया के अंदर जितनी भी ऐसी काफी पुरानी जगह होती हैं वहां पे वो सर्वे करने का काम करते हैं, तो वो रिसर्च करने का काम करते हैं, और वहां पे अगर कोई भी एंटीक चीज मिल जाती है तो उसको यहाँ पे कंजर्व करने की कोशिश करी जाती है, बिल्कुल पूरी पूरी कोशिश करी जाती है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? नई दिल्ली के अंदर है। और इसको बनाया कब गया था, तो 1861 में इसको फॉर्म किया गया था, ठीक है, 1861 में फॉर्म किया गया है अलेक्जेंडर कुनिम, कुनिंगम के द्वारा, ठीक है, कनिंघम के द्वारा इसको फॉर्म किया गया था। ये कौन से मंत्रालय में आता है? This is the most important point for UPSC. UPSC का फेवरेट वाला है ये, मतलब वो दे देगा आपको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, बता दो कौन सी मिनिस्ट्री में आता है। आधे लोग मार्क करके आएंगे भैया ये टूरिज्म मिनिस्ट्री का हिस्सा है, no, this is the part of ministry of culture, cultural ministry का ये हिस्सा है, ये चीज ध्यान रखिएगा। और ये एक लॉ को यहाँ पे फॉलो करता है, अगर लॉ पूछा जाए तो ये कौन सा हो जाएगा, antiques and art treasure act 1972। This is very important. बात समझ में आ रही है? यहाँ तक सारे पॉइंट समझ में आ गए?
चलो ठीक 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 बेटा, हिंदी में क्या बताएं, आर्कियोलॉजिकल सर्वे हिंदी में बच्चा बताओ क्या बताएं। अगले सवाल पे आ जाओ। यहाँ पे अगला सवाल पूछा जा रहा है होप पोर्टल। होप पोर्टल अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है, इनमें से कौन से राज्य के द्वारा, आपको स्टेट का नाम बताना है। एक्चुअली इसका काम क्या होगा कि स्टेट का नाम पहले हम बता देते हैं तो ज़्यादा इजी हो जाता है बताना। उत्तराखंड के अंदर इसकी शुरुआत करी गई है, यानी कि जहाँ के जो सीएम है त्रिवेंद्र रावत जी, इनके द्वारा इसकी शुरुआत करी गई है। इसमें होगा क्या, जितने भी अनएम्प्लॉयमेंट मिला है, मतलब आप कह सकते हैं कि जितना भी यूथ है उत्तराखंड के अंदर जिनके पास कोई भी जॉब नहीं है, जिनके पास कोई भी काम नहीं है प्रेजेंट टाइम में, वो लोग अपनी इंफॉर्मेशन इस ऐप के ऊपर या फिर इस पोर्टल के ऊपर मेंशन करेंगे और डायरेक्टली इनको यहाँ पे बताया जाएगा कि आप कहाँ पे जाके जॉब कर सकते हैं। जैसे होता है ना कि करियर से जुड़ी हुई जितनी इन्फॉर्मेशन होती है आप लोग एक वेबसाइट पे अपलोड करते हो, फिर वहाँ से आपके पास कॉल आती है, ऐसा होता है ना। तो बस उसी तरीके से ये जो पोर्टल है ये सरकार के द्वारा बनाया गया है। कौन सी सरकार? उत्तराखंड की सरकार के द्वारा बनाया गया है। अगला देखो यहाँ पे वेस्ट बंगाल लिखा है, तो अभी कल जब ये पूरा अनाउंसमेंट किया है ना तो ममता बनर्जी जी के द्वारा भी अगर देखा जाए तो काफ़ी सारे स्टेटमेंट आए हैं, बट वो पॉलिटिकल है, हमें कोई काम नहीं है उनका। यहाँ पे देखो एक एग्जिट ऐप की शुरुआत करी गई है, ये याद रखना। यूपी के अंदर पूलिंग टेस्ट और इसके अलावा प्लाज्मा थेरेपी यहीं पे यूज़ किया गया। और एक चीज़ आपको हम और बता देते हैं, पूलिंग टेस्ट हो गया, ये हो गया, लेकिन एक पॉइंट है, इंडिया और यूके के बीच में एक एक्सरसाइज हुई थी जिसका नाम है क्या, इंद्रधनुष। ये भी यूपी के अंदर ही अभी कुछ टाइम पहले आयोजित करी गई थी। अगला है यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश से आपको याद क्या रखना है, कैपिटल इसकी याद रखना ईटानगर, और यहाँ पे एक ट्राइब पाई जाती है जिसका नाम है आपातानी ट्राइब। पक्के टाइगर रिजर्व यहाँ पे लोकेटेड है, जहाँ पे अभी हाल ही में स्नेक की, सांप की एक नई प्रजाति पाई गई थी जिसका नाम रखा गया था सालाजार के नाम पे। कुछ याद आ रहा है, चीजें रिकॉल होती हैं कि नहीं होती, पहले ये बताओ। कुछ पॉइंट दिमाग में घूमना शुरू होते हैं, हाँ या ना, ये बताएंगे जरा। ओके, अगला देखो यहाँ पे होप का फुल फॉर्म क्या है, हेल्पिंग आउट पीपल एवरीवेयर। ये एक पोर्टल लॉन्च किया गया, इसमें क्या होगा, यूथ को यहाँ पे काम प्रोवाइड किया जाएगा, यानी कि अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करी जाएगी। देखो आर्टिकल नंबर यहाँ पे 16 जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो कहता है इक्वल अपॉर्चुनिटी इन वर्क, यानी कि काम करने के लिए हर एक व्यक्ति को बराबर से यहाँ पर अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। बस इसी का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे इसकी शुरुआत करी गई है। अब होगा क्या, जब आप अपनी इंफॉर्मेशन इसके ऊपर अपलोड कर दोगे तो ये डायरेक्टली जाके लिंक हो जाएगी कौन सी योजना के साथ, मुख्यमंत्री स्वरोजगार स्वरोजगार योजना, ठीक है। तो बस ये ध्यान रखना है कि ये जो योजना है ये भी कौन से स्टेट में, ये भी पूछा जाएगा। सॉरी सॉरी हो जाता है कई बार, लगातार बोलने के बाद ये होने लगता है कई बार। ओके फाइन। अब देखो उत्तराखंड आया तो उत्तराखंड से जरा घूम के आते हैं। उत्तराखंड वैसे भी गर्मी शुरू हो चुकी है। कैपिटल देहरादून, इसकी नई कैपिटल जो बनाई गई है वो है ग्यारसियन। सीएम हो जाएंगे त्रिवेंद्र रावत जी, राज्यपाल यहाँ की रहेंगी बेबी रानी मौर्य। इसका गठन किया गया था 2000 में, किससे अलग होके, यूपी से अलग होके इसका गठन किया गया। गंगोत्री नेशनल पार्क, इसके अलावा Jim Corbett national park. Jim Corbett national park का पुराना नाम क्या है, हेलीज नेशनल पार्क। रिवर कौन सी रहेगी, रामगंगा नदी के किनारे पर है।
अगला देखो नंदा देवी हो जाएगा, और बस तीन तीन याद रखना, ठीक है। अच्छा हाँ, एक चीज और, एनिमल्स के लिए क्वारंटाइन सेंटर अभी बनाया गया था, जरा मुझे बताना कि वो कौन सा नेशनल पार्क है जहां पे एनिमल्स के लिए क्वारंटाइन सेंटर बनाया गया था उत्तराखंड के अंदर। या इतना हिंट दे दिया, अब क्या बताओ, अब क्या होगा जल्दी। हाँ बेटा वहां पे भी स्टार्ट करेगी, ये बिल्कुल सही बात है, जल्दी से आंसर करके बताओ। wifistudy को भी जीआई टैग मिलना चाहिए, बस तुम लोग यार जीआई टैग दिलवा दो, और क्या चाहिए। अगला सवाल है यहाँ पे, केम्पा गौड़ा एयरपोर्ट ये कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है बेंगलुरु के अंदर। अब ये चर्चा में क्यों रहा है इसके बारे में जरा हम लोग बात करते हैं। देखिए अभी क्या हुआ है, पूरे वर्ल्ड के लेवल पर जो एयरपोर्ट्स होते हैं उनको यहाँ पे नंबरिंग दी गई है, तो उसमें बेंगलुरु का जो एयरपोर्ट है उसको भी नंबरिंग मिली है। तो जरा देख लेते हैं यहाँ पे कि पूरे वर्ल्ड में एयरपोर्ट के लिए जो नंबरिंग करी गई है या फिर जो पूरी लिस्ट बनाई गई है, जो जारी करी गई है, उसमें इस नंबर वन पे कौन सा एयरपोर्ट आया है? तो सिंगापुर का चंगी एयरपोर्ट है। एग्जाम में ये नहीं पूछेगा भैया कि कौन सा एयरपोर्ट नंबर वन पे है या फिर इसकी रैंकिंग क्या है, नो, एग्जाम में पूछा जाएगा चंगी एयरपोर्ट कौन सी कंट्री में, इतना बता दो, आंसर हो जाएगा सिंगापुर। अगला सवाल पूछा जाएगा हनीडा एयरपोर्ट कहाँ पर है? जापान के अंदर लोकेटेड है। तीसरा पूछा जा सकता है हमाद एयरपोर्ट कहाँ पर लोकेटेड है? तो ये कतर के अंदर लोकेटेड है, कतर की कैपिटल दोहा हो जाएगी। बात समझ रहे हो? अब इसमें केम्पा गौड़ा जो है इसको कौन से नंबर पे रखा गया है? तो सिक्सटी एट्थ नंबर पर ये आया है, इंडिया की तरफ से सबसे पहला है और पूरे वर्ल्ड की लिस्ट में देखा जाए तो सिक्सटी एट नंबर पे आएगा। ये चीज समझ में आ गई? एग्जाम में सवाल कैसे पूछा जाएगा यहाँ से वो चीजें सीखो, क्योंकि पूरी रामायण तो कहीं से भी पढ़ लोगे या न्यूज़पेपर भरा पड़ा होता है रामायण पढ़ने के लिए, लेकिन आपसे सवाल कहाँ से बनेगा वो स्पेसिफिक पॉइंट आपको पता होना चाहिए, ठीक है। ओके, अरे वाह बड़े अच्छे हो गए तुम लोग, जिम कॉर्बेट है, वेरी गुड। तो यहाँ पे जरा स्टार्टिंग देख लेते हैं, कहाँ का? कर्नाटका का एयरपोर्ट का नहीं, कर्नाटका का। देखो कृष्णा सागर कावेरी नदी के ऊपर, तुंगभद्रा डैम तुंगभद्रा रिवर के ऊपर, अलमाती डैम कृष्णा नगर के ऊपर, कृष्णा नदी के ऊपर। ये काफी इंपॉर्टेंट। और भैया साढ़े पांच बजे के क्लास जो मैपिंग वाला है वो देखना मत भूला करो, काफी इंपॉर्टेंट है वो, ठीक। और इसके अलावा जो मैंने बताया ना कि पूरा जीएस का फाउंडेशन कोर्स शुरू हो रहा है कल से, कहाँ? Unacademy पे, तो उसको ज्वाइन करना मत भूलना, सारा डिटेल वहीं पे पढ़ने को मिलने वाला है आपको। ओके, अब देखो न्यूज़ के पार्ट पे कुछ ज़्यादा है नहीं, लेकिन हाँ जम्मू कश्मीर से जुड़ी हुई एक न्यूज़ है तो ज़रा इसको बात करेंगे। जम्मू कश्मीर के अंदर ये बोला गया है कि जो घरों तक पानी की सप्लाई जाती है ना, टैप वाटर की जो सुविधा जाती है, तो जम्मू कश्मीर में बोला गया है कि दिसंबर 2022 तक यहाँ पे ऐसी योजनाएं चलाई जाएंगी जिससे हर एक घर के अंदर जो पानी की सुविधा है, जो साफ पानी की सुविधा है, वो पहुंचाई जा सकेगी। तो इसके लिए टारगेट क्या डिसाइड किया गया, 2022 टारगेट डिसाइड किया है। कौन सी स्कीम के अंदर होगा? तो जल जीवन मिशन के अंदर इसकी शुरुआत करी जाएगी। अब देखो ये तो टारगेट हो गया इसका, लेकिन पूरे इंडिया ने, पूरे इंटरनेशनल लेवल पर नहीं, पूरे इंडिया की बात हम करेंगे, नेशनल लेवल पर जो चीजें यहाँ पे डिसाइड करी गई हैं कि जम्मू एंड कश्मीर में तो ये टारगेट है, but what about India? India में भी तो कोई टारगेट होगा। तो इंडिया का टारगेट ये है, भारत सरकार का टारगेट ये है कि आने वाला जो टाइम है 2024 से 25, इसके बीच में इंडिया में जितनी भी यूनियन टेरिटरीज हैं या फिर जितनी भी स्टेट हैं, हर एक जगह पर आपको पानी की जो सुविधाएं हैं वो उनके घरों तक पहुंचाई जाएगी। 100% प्योर वाटर मिलेगा, मतलब पीने लायक पानी होगा। तो टैप वाटर के लिए यहाँ पर ये, अच्छा ज़रा ये बताना, टैप वाटर के लिए एक सर्वे निकाला गया था, उसमें नंबर वन पे कौन सा था और लास्ट में कौन सा था? कमेंट सेक्शन में आंसर, कमेंट सेक्शन में आंसर। कोरोना को भी जीआई टैग दिलवा दो तुम लोग, यही बचा हुआ था। अब देखो ये कौन से मिशन के अंदर किया जाएगा, तो जल जीवन मिशन के अंदर इसको किया जाएगा। इसमें देखो कहा क्या जाता है, इसमें बोला जाता है कि piped water to every house, यानी कि हर घर तक जो पानी पहुंचाया जाता है, टैप वाटर यानी कि नलों के द्वारा जो पानी की सुविधाएं दी जाती हैं वो अब हर घर तक पहुंचेगी। होता क्या था, जैसे कि मान लो कि कोई गाँव वगैरह है, उसमें क्या होता है कि एक हैंड पाइप लगा दिया, कहानी खत्म हो गई। नहीं, यहाँ पे बोला जा रहा है एवरी हाउस, हर एक घर तक, ये चीज़ ध्यान देना, एवरी हाउस बोला जा रहा है यहाँ पे। और ये पहुंचाने का टारगेट कितना है, 2024 है, किसका, भारत सरकार का। और इसके लिए कितना अमाउंट खर्च किया है, तो 3.5 लाख करोड़ अमाउंट खर्च किया गया। टैप वाटर मतलब नलों में जो पानी की सुविधाएं आती हैं, नल खोलते हो तो गंदा पानी आता है ना कई बार, बस ये बोला जा रहा है कि टैप वाटर में जो पानी होगा वो स्वच्छ होगा। टैप लिख दिया तो परेशान हो गया उसमें कि टैप क्या होता है। मुंबई वॉज ऑन नंबर वन और दिल्ली कहाँ जाएगा, दिल्ली था बॉटम पे। वेरी नाइस, बड़े अच्छे हो गए तुम लोग यार। अब देखो इसके बेनिफिट क्या होंगे, घरों तक पानी की सुविधा पहुंचेगी, ठीक है, वाटर सप्लाई मिलेगी, साफ पानी होगा, पीने योग्य पानी होगा। और यहाँ पे अगला देखो बेटर लोकल इंफ्रास्ट्रक्चर, जब पीने योग्य पानी दिया जाएगा तो सीधी सी बात है उसके आसपास का जो एरिया है उसको भी तो स्वच्छ किया जाएगा, तो वहां पे भी जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफी अच्छा हो जाएगा। जब पानी की सुविधा सही से पहुंचेगी, साफ पानी पहुंचेगा, तो पानी से होने वाली जो बीमारियां हैं वो क्या हो जाएंगी, कम हो जाएंगी, और पानी जो बर्बाद किया जाता है वो बर्बादी भी थोड़ा कम होगी। वैसे भी मानसून आ रहा है, मानसून के टाइम पे आप देखिएगा कि कितनी ज़्यादा यहाँ पे बीमारियां होती हैं, क्योंकि क्या होता है, कचरा सब पड़ा होता है, वहीं पे क्या होता है, पानी जाके स्टोर हो जाता है, फिर वहां से बीमारियां तो पैदा होंगी होंगी ना। तो बस यहाँ पे यही चीज़ है कि ये सारे जो प्रॉफिट्स हैं वो आते हैं जल जीवन मिशन के अंदर। अच्छा, यहाँ पे जल जीवन मिशन के अंदर आ रहे हैं, तो बस ये याद रखना कि इसके लिए जम्मू कश्मीर का क्या लिंक है और जम्मू कश्मीर का टारगेट क्या है। बात समझ गए यहाँ तक? बेटा हर एक कमेंट पढ़ नहीं पा रहे हैं इसलिए रिप्लाई नहीं हो पा रहा है। अब देखो जम्मू कश्मीर और लद्दाख को यहाँ पे थर्टी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर को डिक्लेयर किया गया था यूनियन टेरिटरी, तो ये एरिया हो जाएगा लद्दाख का और ये वाला एरिया किसका है, जम्मू एंड कश्मीर का। जम्मू कश्मीर की आपको दो कैपिटल्स मिलती हैं, जरा स्टैटिक देख लेते हैं, श्रीनगर और जम्मू। इसके अलावा देखो इसके जिले कितने होंगे, तो इसको आप ट्वेंटी कर लो क्योंकि दो हो गए हैं किसके, लद्दाख के, लेह और कारगिल। यहाँ पे सबसे आखिरी राज्यपाल के रूप में किसने काम किया है, सत्यपाल मलिक जी ने। और अभी लेटेस्ट प्रेजेंट टाइम पे जो लेफ्टिनेंट गवर्नर है, उपराज्यपाल है, वो कौन है, Girish Chandra Murmu ji, as a lieutenant governor Jammu and Kashmir के अंदर काम कर रहे हैं। लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम कमेंट सेक्शन में, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर का नाम कमेंट सेक्शन में।
बेटा ट्रिप्स के द्वारा दिया जाता है, ट्रिप्स देता है। जीआई टैग जो आप पूछ रहे हो ना, ट्रिप्स के द्वारा होता है, जस्ट लाइक पेटेंट होता है ना, उसी तरीके से जीआई टैग दिया जाता है। जब आप पढ़ोगे ना ये, इसके अंदर आपको मिलेगा एक ट्रिप्स और वही यहाँ पे प्रोवाइड करता है जीआई टैग। आंसर जल्दी माधुरी, आपके क्वेश्चन का आंसर है ये, ठीक। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाओगे तो इसके अलावा आपको ये याद रखना है कि भैया जब हम पूछेंगे कि यहाँ पे कौन से फेस्टिवल मनाए जाते हैं तो हेमीज फेस्टिवल, हेमीज फेस्टिवल है, हेमीज नेशनल पार्क नहीं, हेमीज नेशनल पार्क कहाँ हो जाएगा, लद्दाख के अंदर ये लोकेटेड है। Tulip festival Jammu and Kashmir. अब देखो यहाँ पे Kishtwar national park, Dachigam national park, दोनों राष्ट्रीय उद्यान जम्मू एंड कश्मीर के काफी इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क्स में से आते हैं, ठीक। अगला देखो यहाँ पर, चलो ये अच्छा ये वाला तो हो गया था ना, हाँ ये यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट है। देखो काफी दिन से आप लोग बोल रहे थे कि मैम जितनी एक्सरसाइजेज हैं, बड़ा मुझे नाम नहीं ध्यान आ रहा है, एक पर्सन बहुत ज्यादा परेशान था कि मैम प्लीज हिंदी में मेरे को एक्सरसाइज लिख के प्रोवाइड करा दो। तो जितनी भी एक्सरसाइज इंडिया की होती हैं कंट्रीज के साथ, वो मैंने यहाँ पे हिंदी में प्रोवाइड कर दी है। तो स्पेशली आई थिंक दीप्ति नाम है जिनका जो टेलीग्राम ग्रुप पे भी, तो स्पेशली उनके लिए है आज ये R K Mathur, correct, R K Mathur ji रहेंगे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे गरुड़ हो जाएगी India France hand in hand exercise India China, फिर सूर्य किरण इंडिया नेपाल। भाई याद रखना क्योंकि यहाँ पे काला पानी को लेके काफी ज्यादा विवाद चल रहा है और अब तो लिपू लेक को लेके भी विवाद चालू हो चुका है। तो इंडिया नेपाल के जो डिस्प्यूट्स हैं, वैसे नेपाल ने कह दिया है कि मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप जा सकते हैं। अभी आज सुबह की ये न्यूज है, नेपाल ने बोल दिया हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब इंडिया ने जरा सा एक स्टेटमेंट क्या दिया, नेपाल डर जाता है। वही बोलते हैं ना, इंडिया हमेशा बिग ब्रदर की तरीके से काम करता है फॉर नेपाल। अगला देखो यहाँ पे जो आपको याद रखना है कोनकन, ये हो जाएगा इंडिया और यूके के बीच में। इंद्रधनुष इंडिया और यूके मैंने जस्ट अभी आपको बताया। नोमैडिक एलिफेंट इंडिया और मंगोलिया के बीच में ये ऑर्गेनाइज किया जाता है। इकोवेडिन इंडिया और मालदीव्स के बीच में इसका आयोजन होता है। अगला देखो मित्र शक्ति इंडिया एंड श्रीलंका हो जाएगा। इसके अलावा आपको जो याद रखना है कोप, कोप को याद रखना इंडिया और अमेरिका। एक और याद रख लेना टाइगर ट्रायम्फ एक्सरसाइज जो है ये इंडिया और यूएसए के बीच में आयोजित करी जाती है। और संप्रीति एक्सरसाइज ये लास्ट में लिखा है इंडिया एंड बांग्लादेश। याद हो गया? हाँ या ना? अब अब बोलेंगे मैम इंग्लिश में मेरे को चाहिए, तुम लोग ना इतने शैतान हो गए, क्या बोला जाए। इंग्लिश में हम ऑलरेडी प्रोवाइड कर चुके हैं हजारों बार। अब किसी ने बोला था मैम आज प्लीज हिंदी में, तो आज ये हिंदी में मैंने प्रोवाइड कर दिया है। कल एक काम करेंगे, कल दोनों लैंग्वेजेस में एक बार फिर से पीडीएफ में शेयर कर देंगे ताकि कोई दिक्कत ना हो। अब आज का जो स्टेट है that is Kerala. तो केरला यहाँ पर लोकेटेड है। देखो किसके साथ बॉर्डर शेयर हो रहा है, तमिलनाडु, यहाँ पे हो जाएगा कर्नाटका के साथ इसका बॉर्डर शेयर होता है। अब देखो यहाँ पे इसका स्टैटिक डिस्कस कर लेते हैं। इसकी कैपिटल हो जाएगी त्रिवनंतपुरम। जिले कितने होंगे, सोलह हो जाए, सॉरी चौदह हो जाएंगे। लैंग्वेज यहाँ पे कौन सी, मलयालम है, तेलुगु माँ करके मत आना, मलयालम लैंग्वेज है यहाँ पर। इसको बोला जाता है स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया, यानी कि जितने मसाले वगैरह होते हैं ना वो आपको मैक्सिमम यहाँ पे इसका प्रोडक्शन किया जाता है। यहाँ पे कोकोनट जो नारियल पानी हम लोग पीते हैं ना उसका प्रोडक्शन भी यहाँ पे काफी ज्यादा किया जाता है। पेरियार रिवर ये यहाँ की सबसे इंपॉर्टेंट रिवर है और इसके ऊपर एक नेशनल पार्क भी बना हुआ है। अब फेस्टिवल कौन से हो जाएंगे, ओनम हो जाएगा।
और थ्रिसुर, ये फेस्टिवल देखो अभी कुछ टाइम पहले ही हुआ था, कुछ याद आ रहा है? एक विशु फेस्टिवल भी यहीं पर हुआ था। तो ये सारे फेस्टिवल याद रखते जाओ, एग्जाम में काम आने वाले हैं आपके। अगला देखो यहाँ पे वल्लम कली, ये क्या होता है? बोट रेस होता है, जिसको हम लोग नेहरू बोट रेस के नाम से जानते हैं। मैंने कितनी बार बताया हुआ है, वो बागी मूवी देखे हो ना, वो स्नेक वाले, स्नेक शेप में जो होती है बोट, वही वाली है ये, ठीक है। हाँ बस बस बस, चलिए अब जितने लोगों ने हिंदी में मांगी थी, अगर सेशन को लाइक नहीं किया उन्होंने सोच लेना। नेक्स्ट हो जाएगा, इसको बोला जाता है, मैंने अभी बताया था कि यहाँ पे नारियल का उत्पादन बहुत ज्यादा होता है और यहाँ पे आपको एक मंदिर देखने को मिल रहा है, पद्म स्वामी मंदिर। ये पूरे वर्ल्ड का सबसे रिचेस्ट टेम्पल है। रिचेस्ट टेम्पल का मतलब यहाँ पे सोने वगैरह की काफी ज्यादा यहाँ पे चढ़ावा चढ़ाया जाता है, होता है ना, साउथ में देखोगे तो बहुत ज्यादा है। अब देखो यहाँ पे कौन कौन से डांस फॉर्म है, तो कथकली और मोहिनी अट्टम, ये तो बिल्कुल मस्ट वाले हैं, लेकिन ये जो है ना ये यूपीएससी का फेवरेट वाला है। वो पूछता है कि मार्शल आर्ट फॉर्म में कौन सा डांस परफॉर्म किया जाता है केरला के अंदर, तो कोडियट्टम याद रखना इंपॉर्टेंट है। स्टेट एनिमल क्या है? इंडियन एलिफेंट हो जाएगा। और ग्रेट हॉर्नबिल यहाँ की स्टेट बर्ड है और अरुणाचल प्रदेश की भी ये स्टेट बर्ड है। अगला Eravikulam national park, Periyar, Silent Valley, Anamudi और यहाँ पे पेमदम शोला नेशनल पार्क। देखो यहाँ से सारे मत याद रखना, मैं बता रही हूँ क्या याद रखना, सिर्फ इतना याद रखो और ये याद रखो, ये याद रखो, तीन याद रख लेना, कहानी सेट हो जाएगी यहीं पे। अगला देखो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु तीनों के बॉर्डर के बीच में आपको ये नीलगिरी नाम की पहाड़ियां मिलती हैं और इसके आसपास का जो पूरा एरिया ना वो रिजर्व के रूप में काम करता है। अगस्त्यमलाई बायोस्फीयर रिजर्व भी यहीं पर लोकेटेड है। यहाँ पे जो नीलगिरी की पहाड़ियां हैं ना, वहां पे एक फूल मिलता है जो 12 साल में एक बार आता है, जिसका नाम क्या है? नील कुरुंजी फ्लावर। ये बिल्कुल आपको ब्लू कलर के मिलते हैं, जिसकी वजह से इसको नीलगिरी का नाम दिया जाता है। सीएम कौन हो जाएंगे यहाँ पे? पिन्नारी जी हो जाएंगे। गवर्नर कौन होंगे? आरिफ मोहम्मद खान जी हैं। अब यहाँ पे मैंने आपको एक लिस्ट प्रोवाइड करी है, जरा ध्यान से सुन लो ये क्या है। कोविड नाइन्टीन के टाइम पे जितने स्टेट में जो भी चीज़ें स्टार्ट करी गई हैं वो सारी चीज़ें मैंने यहाँ पर आपके लिए मेंशन कर दी हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, इसको रिवाइज करते रहना, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बात समझ में आ गई? गॉट इट? ठीक, समझ गए यहाँ पे? तो इतनी चीज़ें आपको यहाँ पे करनी। अब मुझे ये बताओ how was the session, how was the session. Session को एंड करने से पहले मैं आपको यहाँ पे ये बोल देती हूँ कि आज हम कोशिश करेंगे कि आ, कोई एक टाइम निकाल लिया जाए और वहाँ पे आप लोगों के साथ थोड़ी चिट चैट कर ली जाए और आप लोगों की जो क्वेरीज हैं वो सॉर्ट आउट हो जाए। पहले मैं चेक कर लेती हूँ कि अगर कोई भी टाइम स्लॉट खाली होगा तो वो मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। अब देखो फाउंडेशन बैच, भाई फाउंडेशन बैच जरा ध्यान से समझ लो। फाउंडेशन बैच कल से शुरू होने जा रहा है 15 मई से। क्लास का टाइम होगा 8 से 9। इसके बाद बताते हैं फ्री वाले क्लासेस भी कौन से हैं। इसमें शुरुआत हम ज्योग्राफी से करेंगे, उसके बाद पॉलिटी, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स, साइंस और करंट अफेयर पूरा यहाँ पे कवर किया जाएगा। फाउंडेशन बैच है ना, मतलब बेसिक से चलेंगे, तो बेसिक से पढ़ने के लिए आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो फॉर कंप्लीट जीएस।
कैसे पहुंचना है? Unacademy का ऐप डाउनलोड करो, गोल में जाना, गोल में जाके एसएससी मिलेगा, एसएससी को सेलेक्ट करना और वहां से आप इस बैच को अवेल कर सकते हो। ठीक है, बैच का बस नाम याद रखना। अब आप बोलोगे मैम फाउंडेशन बैच के लिए हमें ये तो बता दो कि कितना डिस्काउंट मिलेगा, तो टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा जब आप कृति टेन कोड का यूज करोगे। इसमें आपको मैथ्स, रीजनिंग और इंग्लिश जितने भी Unacademy के एजुकेटर्स हैं आप किसी का भी देख सकते हो, चाहे वो किसी भी चैनल पे क्यों ना पढ़ाते हो, ये फ्री रहेंगे आपके लिए, कुछ भी एक्स्ट्रा अमाउंट आपको नहीं देना है। ठीक है बेटा, इससे कम चलेंगे तो फिर Current Affairs को दो घंटे लग जाएंगे, या तो कंटेंट कम कर दें या फिर हम स्लो चल लें, दो में से एक ही चीज पॉसिबल हो सकती है। और ये रहेगा पूरा शेड्यूल इंडियन ज्योग्राफी का, जहां से हम शुरुआत करने जा रहे हैं। ये क्लासेस आपकी स्टार्ट हो जाएंगी भैया, कल से बैच शुरू हो रहा है, अभी भी अवेल नहीं किया है तो जस्ट अवेल this batch, ताकि आपका कोई भी क्लास मिस ना हो। अगर सपोज कोई क्लास मिस हो जाता है तो वो लाइब्रेरी में मिल भी जाता है, लेकिन वही है ना, क्वेरीज आप लोगों की फिर फेस टू फेस नहीं हो पाएंगी क्योंकि ये क्लासेस लाइव होते हैं। ठीक, तो।